आ, सबसे पहले उड़ीसा राज्य मुक्त विश्वविद्यालय की इस ऑनलाइन कक्षा के क्रम में आज मैं आज की हमारी विषय विशेषज्ञ मैडम Tulika Biswas जी का स्वागत करता हूं। आप सभी विद्यार्थियों का स्वागत करता हूं जिनके वजह से कोई भी कक्षा अगर कहें साधारण शब्दों में मुकम्मल हो पा हो जाती है। और साथ ही साथ मैं आप सबको बधाई देता हूं, आज जैसे कि मदर्स डे है आ, तो इसके लिए आप सबको बहुत बहुत बधाई। और आज की कक्षा का जो हमारा विषय है वो उपन्यास है। जैसा कि हम लोग जानते हैं हमारे MAHD जो एमए की पाठ्यक्रम है उसके चतुर्थ छमाही में एक पेपर है उपन्यास करके, जिसमें बहुत से अलग अलग भाषा हिंदी, बांग्ला, मलयालम, कन्नड़, गुजराती भाषा के उपन्यास है। तो उन्हीं में से आज हमने विषय उठाया है MHD 16 के खंड चौथे को, जिसमें कि जंगल के दावेदार नामक उपन्यास है, जिसे बंगाल के बहुत बड़े उपन्यासकार एक हुई हैं महाश्वेता देवी, उन्होंने लिखा है। तो आज की कक्षा उसी पे रहेगी। मैं मैडम तुलिका से आग्रह करूंगा कि वो आज की कक्षा को शुरू करें। धन्यवाद मैम।
आ, सभी को मेरा नमस्कार। मेरा नाम Tulika Biswas है। आ, सबसे पहले मैं ओडिशा राज्य मुक्त विश्वविद्यालय का हार्दिक आभार व्यक्त करती हूँ। आ, मैं सबसे पहले आभार व्यक्त करती हूँ कुलपति महोदय एवं अन्य संकायगणों का, जिन्होंने आज मेरे मुझे इस कक्षा में भाग लेने का ये सुनहरा अवसर दिया है। उसके साथ ही मैं आभार व्यक्त करती हूँ अभिषेक जी का, जिन्होंने आज मुझे ये अवसर दिया, और इसके साथ और तकनीकी सहायता प्रदान कर रहे हैं देवाशीष बारिक जी और रुद्र प्रताप दास जी हैं, तो तो उनका मैं हार्दिक आभार व्यक्त करती हूँ। जैसा कि आप सभी जानते हैं, आज की जो कक्षा है वो आपकी आ, हिंदी आ, हिंदी साहित्य या कहें तो भारतीय साहित्य में उपन्यास है, उसके कुछ अलग अलग भाषाओं के विविध उपन्यास है जो ज्यादातर उस भाषा की बहुत ही लोकप्रिय उपन्यासों में से चुन के लिया गया है। उसी में उसी क्रम में Bangla उपन्यास में महाश्वेता देवी की का उपन्यास है अरण्येर अधिकार, यानी अरण्य का अधिकार, जिसको हिंदी में जंगल के दावेदार भी कहा जा सकता है। उसी उपन्यास को हमने चुना है, यानी कि आपके सिलेबस में है, तो उसी उपन्यास पर हम बात करने वाले हैं। तो चलिए पहले उस उपन्यास के बारे में बात करने से पहले जरूरी है कि हम पहले कुछ समझे कि Bangla साहित्य के बारे में कुछ जाने और कुछ जाने कि महाश्वेता देवी के जीवन के बारे में भी हम कुछ सीखें। तो सबसे पहले जो आपका उपन्यास है अरण्य अरण्य अधिकार, अरण्य का अधिकार, तो जाहिर सी बात है कि अरण्य अधिकार मतलब ये पूरे की पूरी जो उपन्यास है वह जंगलों और जंग, जंगल में रहने वाले जो आदिवासी जाति है उसके ऊपर आधारित है।
और इसमें जो प्रधान रूप है, वो प्रधान जो पात्र है वो जंगल है। तो उसी जंगल को माँ के समान मानकर उसकी, उसके ऊपर वह कहानी लिखी गई है। तो किसी भी उपन्यास को समझने से पहले जो सबसे बड़ी बात होती है, सबसे पहली बात होती है जो अक्सर हम उसे नजरअंदाज कर देते हैं, दो चीजें बताना चाहूँगी कि पहला हम नजरअंदाज करते हैं लेखक और लेखिका के चरित्र या जीवन चरित्र को। कई बार हम उपन्यास ही पढ़ जाते हैं और हम लेखक और लेखिका के बारे में जानने की कोशिश नहीं करते। जो उस उपन्यास को आ, मतलब उस लेखक या लेखिका के बारे में ना जानना उस उपन्यास के बारे में आधी जानकारी देता है। यानी कि अगर आ, लेखक या लेखिका के जीवन चरित्र के बारे में आपको कुछ भी आइडिया नहीं है तो उससे आप उपन्यास के गूढ़ सत्य को समझने में आपकी आपका आपको थोड़ा और प्रयास करना पड़ता है। हालाँकि कई बार होता है कि हम इससे एक निरपेक्ष मत रखने में सफल होते हैं कि अगर हम कुछ नहीं जानते हैं तो एक निरपेक्ष मत की उपन्यास अच्छा है कि बुरा, आलोचक के रूप में हम इसको कहना कह सकते हैं। परंतु ज्यादातर समय लेखक और लेखिका के बारे में कुछ जान लेना, उनके संघर्षों को जान लेना, उनकी उन, उनका जीवन जान लेना, वो या फिर वो अपने अपना जो पूरा जीवन है, अपना पूरा जो साहित्य कर्म है, उन्होंने किस बात को प्रतिपादित करने में बिताया है, इसको जान लेना ज्यादा उपन्यास को पूरी तरह से समझने में मदद करता है। और दूसरी बात, पहली तो मैं ये कही, दूसरी जो बात मैं कहना चाहती हूँ, दूसरी जो उपन्यास है, हम उसका जो तो किसी भी समझने के लिए आलोचक हैं तो वो दूसरी बात होती है विद्यार्थी के में है और ज्यादातर उपन्यास हम समझने के लिए पढ़ते हैं। तो आप भूमिका उसकी जरूर पढ़ें, जिससे कि भूमिका से ही आपको उस उपन्यास का जो गूढ़ सत्य है उसका बहुत ज्यादा उस एक आइडिया आपका बन जाता है कि वो इस उपन्यास के माध्यम से जो रचनाकार है वो क्या कहना चाहता है। तो आइए सबसे पहले हम शुरुआत करते हैं महाश्वेता देवी के बारे में। महाश्वेता देवी बहुत ही चर्चित नाम रही है हिंदी भारतीय साहित्य में, यहाँ तक कि हिंदी साहित्य में भी अलग अलग लेखकों ने और आलोचकों ने उनका जिक्र किया है। हाल ही में उनकी उनका देहावसान हुआ है, इसीलिए काफी हाल ही के अलग अलग मूवमेंट्स में, आंदोलन आंदोलनों में वो पूरी तरह से भाग लेती रही हैं, तो काफी चर्चित नाम है महाश्वेता देवी। तो उनका जन्म होता है 14 जनवरी 1926 को ढाका जिला में।
बंगला, मूलतः बांग्लादेशी, यानी कि तब तो बांग्लादेश बना नहीं था, तो मूलतः पूर्वी बंगा, बंगाल की रहने वाली थी और 14 जनवरी को ढाका जिला में उनका जन्म होता है। उनके पिताजी पिता का नाम मनीष घटक और उनकी माता का नाम धरित्री देवी था। और मनीष घटक जो खुद भी एक बहुत बड़े साहित्यकार रहे हैं और कल्लोल साहित्य संघ एक है, ये बंगाल के साहित्य संघ में बहुत ही नामी साहित्य संघ में एक माना जाता है। तो कल्लोल साहित्य संघ है, इसके बारे में मैं बाद में चर्चा करूँगी जब मैं बंगाल साहित्य के बारे में बताऊँगी। तो कल्लोल साहित्य संघ है, उसके वे नियमित रूप से प्रतिभागी रहे हैं, उस संघ में वे आते जाते रहे हैं और उन्होंने अलग अलग कल्लोल साहित्य आंदोलन में भी उन्होंने काफी योगदान दिया है। तो आ, उनके पिता मनीष घटक और उनकी माता धरित्री देवी थी। और महाश्वेता देवी के बहुत सारे भाई बहन रहे हैं और शुरुआत से ही उनके मन में इसलिए एक बात सालती थी कि उनकी माता को उनके भाई बहनों के लालन पालन में काफी समस्याओं का सामना करना पड़ा है। तो शुरुआत से ही वो ज्यादा भाई बहनों के पक्ष में नहीं रही है। तो अब आगे बढ़ते हैं, उनके उनके पिता ही नहीं, उनकी जो उनका जो परिवार है वो भी अलग अलग तरह से कहीं ना साहित्य और सिनेमा के जगत में अलग अलग तरह से अपना योगदान देता रहा है। उनके चाचा रहे हैं ऋत्विक घटक, आपने शायद नाम सुना होगा, आ, हिंदी सिनेमा में मधुमती या अलग अलग और भी बहुत सारी सिनेमा के वे स्क्रिप्ट राइटर रहे हैं और बहुत बड़े निर्देशक के रूप में जाने जाते हैं। ब्लैक एंड व्हाइट सिनेमा के बहुत बड़े निर्देशक के रूप में वो जाने जाते हैं। तो ऋत्विक घटक, तो वो उनकी आ, उनके चाचा चाचा रहे हैं। तो इस तरह से और आ, वो जब वह जब बड़ी हुई तो उन्हें भी भारतीय हिंदी सिनेमा की ओर से बुलावा आया। हालाँकि उधर उस राह वो गई नहीं, मगर उनका एक कनेक्शन, एक संबंध सिनेमा से जरूर रहा है। तो साहित्य और सिनेमा से ओतप्रोत उनका एक परिवार रहा है और वो शुरू से ही बड़े बड़े साहित्यकारों को अपने घर में आते जाते देखी हैं उन, और उनका प्यार और सानिध्य उन्हें शुरू से मिलता रहा है। तो महाश्वेता देवी के बारे में आगे बढ़ते हैं। उन्होंने अपनी प्रारंभिक जीवन ढाका में बिताई और बाद में वे कलकत्ता आ गई और उसके बाद वे अलग अलग जगह पर घूमती रही, जैसे ढाका से मैमन सिंह, मैमन सिंह बांग्लादेश में अभी वर्तमान में है, तो ढाका से मैमन सिंह, जलपाईगुड़ी, दिनाजपुर, फरीदपुर, उनके पिता का जैसे जैसे का, काम काम के सिलसिले में आना जाना होता रहा तो वो अलग अलग जगह आती जाती रही। तो फरीदपुर, मेदिनीपुर और अंत में उन्होंने एक बाल्यकाल का एक बहुत बड़ा समय शांति निकेतन में बिताया।
तब गुरुदेव रविंद्रनाथ ठाकुर जी वहाँ उपस्थित थे और उनका जो आ, उनका जो आश्रम है, उनका, उनकी जो, उनका जो छोटा सा जो विद्यालय है, जो विद्यालय कम आश्रम ज़्यादा था, तो उसकी स्थापना अभी हो ही रही थी। तो वहाँ पे भी उन्होंने बड़े बड़े साहित्यकारों के साथ अपना शैशव बिताया और तीन साल के लिए उन्होंने रविंद्रनाथ ठाकुर जी का भी जीव उनके सानिध्य आई। तो अलग अलग तरह से तो उन्होंने अलग उन्होंने वह ज़िंदगी भी देखी है। हालाँकि उसके बाद वे कलकत्ता आ गई और कलकत्ता आने के बाद उन्होंने आ, आ, कुछ साल कलकत्ता बिताए और उसके बाद फिर से उन्होंने विश्व भारती में, तब तक विश्व भारती स्थापित हो चुकी थी और गुरुदेव रविन्द्रनाथ ठाकुर जी का निधन हो चुका था। उन्होंने इंग्लिश में बीए किया, जबकि वे इंग्लिश में वे खुद ही कहती हैं कि इंग्लिश में वो बहुत पटु नहीं थी, बावजूद उसके उन्होंने इंग्लिश में बीए किया और बाद में एमए भी किया। उन्होंने कलकत्ता यूनिवर्सिटी से इंग्लिश में एमए किया। उसके इस पूरे इस अपनी शिक्षा के पश्चात वे उनका विवाह होता है विजन भट्टाचार्य जी से। विजन भट्टाचार्य जी से उनका विवाह होता है और उनके पुत्र का नाम है नवारुण भट्टाचार्य। परंतु आ, उनका ये विवाह ज़्यादा दिन नहीं चल सका और उनका उन्नीस सौ सैतालीस में उनका विवाह हुआ और कुछ ही दिनों बाद उनका जो उनका विवाह विच्छेद हो गया। दूसरा विवाह उन्होंने उन्नीस सौ तिरपन में किया। असित गुप्त नामक आदमी से व्यक्ति से उन्होंने विवाह किया और उसके बाद वो भी विवाह उनका ज़्यादा दिन नहीं चला। हालाँकि उन्होंने कारणों पर कभी भी अपने किसी भी इंटरव्यू में चर्चा नहीं की और 1976 में उनका फिर से विवाह विच्छेद हो गया और उसके बाद वह क्रमशः अकेली ही रही। आगामी 30-40 वर्ष वे अकेली ही रही और अपना समाज को, समाज और समाज कार्यों को उन्होंने अपना जीवन व्यतीत कर दिया समाज कार्यों में। तो Bangla उपन्यास और कथा साहित्य के वस्तुनिष्ठ साहित्य के रूप में महादेवी महाश्वेता देवी जी समृद्ध और विशिष्ट साहित्य के कारण और सर्वश्रद्धेय एक नाम है। वे अपने जीवन काल में ही अपने प्रखर और सपाट लेखन के कारण प्रातस्मरणीय रही हैं। एकदम वो सपाट लिखती हैं, कभी भी अपनी किसी भी वाक्यों में वो हेल दोल नहीं करती हैं, इसीलिए वह काफ़ी वस्तुनिष्ठ साहित्यकार के रूप में जानी जाती हैं। उन्होंने कल्पना का अपनी परवर्ती उपन्यासों में जो उनकी प्रधान उपन्यास माने जाते हैं, उनका परिचयात्मक उपन्यास माने जाते हैं, उनमें उन्होंने कल्पना का कोई आश्रय नहीं लिया है, इसलिए अधिकतर उपन्यास उनके ऐतिहासिक उपन्यास रहे हैं। वे लेखिका होने के साथ साथ सामाजिक और राजनीतिक कार्यकर्ता भी रही हैं। उन्होंने आ, समाज के निचले तबके और दलितों और आदिवासियों के शोषण के खिलाफ नियमित रूप से लगातार आवाज़ उठाए हैं। एक अपने मृत्यु पर्यंत उन्होंने उस पर आवाज़ उठाया है। तो आ, इसी तरह से वह वरन कई बार अपने अलग अलग इंटरव्यू में या जो आत्म साक्षात्कारों में उन्होंने इस बात को ज़रूर कहा है कि वे समाज कर्म और साहित्य में समाज कर्म को ज़्यादा प्रधानता देती है। तथापि वे इन सब के बीच में भी उन्होंने उपन्यास और कहानियों की रचना की है। उनकी पहली कहानी के रूप में कहानी ही नहीं, वो एक आत्मकथात्मक आख्यान था। झांसी की रानी प्रकाशित हुई, जो झांसी रानी, जो झांसी की रानी लक्ष्मीबाई पर आधारित थी और इसके लिए उन्होंने झांसी से लेके ग्वालियर तक पद यात्रा की थी और उस पदयात्रा के दौरान आने वाले गाँवों की और आने वाले जितने भी आ, जो उनके पदयात्रा में जो गाँव है उनके आ, उन गाँवों में जो लोग बसते हैं उनसे उन्होंने कहानियों या गा, गानों भजनों या कथाओं के माध्यम से किंवदंतियों के माध्यम से जो सूचनाएँ संग्रह की उन सूचनाओं को उन्होंने उसमें अपनी आख्यान में बताया और आख्यान में अलग अलग चीज़ों का वर्णन किया। तो यह आख्यान देश नामक एक पत्रिका है, अभी भी चलती है बंगाल में। देश नामक एक पत्रिका है, उस पत्रिका में उन्होंने इसको सीरीज़ के माध्यम से, बायोग्राफिकल आख्यान है तो उसको सीरीज़ के माध्यम से उन्होंने उसको प्रकाशित करवाया। तो वो 1956 में हुआ था और मगर उनका पहला उपन्यास जो माना जाता है वो है नटी, वो उन्नीस सौ सत्तावन में आया और उन्नीस सौ सत्तावन में उन्होंने नटी नामक उपन्यास लिखा। इसके बाद उन्होंने विविध समय में मध्यम वर्गीय जीवन पर, मध्यम वर्गीय जीवन पर अलग अलग उपन्यास लिखे और मध्यम वर्गीय जीवन में आने वाली समस्याओं पर, पारिवारिक समस्याओं पर उपन्यास लिखे और बहुत कुछ अलग अलग चीज़ें हुई। मगर उनके जीवन का एक बहुत बड़ा साल रहा उन्नीस सौ तिरालीस। उन्नीस सौ तिरालीस में आप सभी को पता होगा उन्नीस सौ तिरालीस में क्या आया था। उन्नीस सौ तिरालीस में बंगाल की बंगाल का अकाल आया था। बंगाल फेमिन नाम से उसको कहा जाता है। बंगाल का अकाल जो बंगाल की भयंकर त्रासदियों में से एक माना जाता है, बंगाल का अकाल। उसमें लोग आ, आ, <clears throat> करीब बीस से तीस लाख तीस लाख लोग वहाँ उस बंगाल के अकाल में मारे गए और उस अकाल में, उस अकाल ने महाश्वेता देवी को हृदय से एकदम आंदोलित कर दिया। उन्होंने पीपल्स रिलीफ कमीशन नाम की एक संस्था के साथ वे जुड़ी और उनका काम वही था कि वे कलकत्ता के अलग अलग जगहों पर जाकर खाना और बच्चों को दूध उपलब्ध करा दी उपलब्ध कराती थी। और उस एक जगह, उस एक घटना ने महाश्वेता दे, देवी के जीवन को आमूल चूल बदला। उसके बाद उन्हें लगने लगा कि नहीं बंगाल अगर कुछ लिखना है तो शोषितों और पीड़ितों पर लिखना ज़रूरी है। मगर तब तक उन्हें यह नहीं मालूम था कि उनकी उनका जीवन कहाँ बदलने वाला है। मगर फिर भी वो अपने हर इंटरव्यू में और साक्षात्कार में ये ज़रूर कहती है कि आज भी मैं उन्नीस साल के पास अंतर मन से दायबद्ध हूँ। यानी मैं अंतर मन से उनकी ऋणी हूँ कि उन्नीस साल ने मुझे जनसाधारण जो भूखमरी से मर रहे हैं या दुखी हैं, उनको महसूस करने का एक कारण दिया और उस उस आवेग को उन्होंने अपने आगे के रचनाओं और उपन्यासों में उतारा। तो आगे बढ़ते हैं, उनकी ज़िंदगी में एक दूसरा अच्छा बात, इसके बारे में बात करते हैं। पहले उन, उनके नौकरी के बारे में बात कर लेती हूँ कि उन्हें 1950 में उन्होंने पोस्ट एंड टेलीग्राफ में यूडीसी क्लर्क के रूप में उन्होंने ज्वाइन किया। मगर 1950 में कम्युनिस्ट होने के कम्युनिस्ट होने के र्यूमर के कारण उन्हें वहाँ से निकाल दिया गया। यह वह समय था जब कम्युनिस्ट को गैर सरकारी या इलीगल संस्था घोषित कर दिया गया था तो कम्युनिस्ट होना कम्युनिस्ट होना या कम्युनिस्ट को सपोर्ट करना आपके सरकारी नौकरी में बाधा उत्पन्न कर सकता था। मगर उन्होंने उससे हार नहीं मानी और उन्होंने अलग अलग जगहों पर कॉलेजेस में और अलग अलग जगहों पर पढ़ाया और नियमित रूप से, सक्रिय रूप से वे राजनीति और समाज कार्यों में जुड़ी रही। उन्होंने आदिवासी क्षेत्रों का भी दौरा किया, जैसे कि पुरुलिया, बांकुड़ा, मेदिनीपुर, बीरभूम, सिंहभूम, हजारीबाग, रांची और पलामू जैसी जगहों पर भी उन्होंने दौरा किया है और उससे उन दौरों से उन्हों, उनके मन में एक परिवर्तन आता है और उनके उपन्यासों में वो परिवर्तन लक्षित होता है। वह परिवर्तन था, उनके जो उपन्यास थे, उनके चरित्र मध्यम वर्गीय से हटके वो धीरे धीरे जनजातीय स्तर पर पहुँचते हैं और जनजातीय समाज के साथ जुड़ते हैं। यह परिवर्तन आता है उनके जीवन में 1968 या उन्नीस सौ उनहत्तर के बीच में, यानी कि 70 के बाद के उनके जितने भी उपन्यास हैं, वे उपन्यास उनके, वे उपन्यास उनके जनजातीय जनजातीय या आदिवासी जाति के ज़्यादातर उपन्यास शामिल है। इसमें आपके सबसे सबसे जो बड़ा उपन्यास है, सबसे पहले उपन्यास जो माना जाता है, वही है आपकी जिसमें बात हो रही है, वो है अरण्य अरण्य अधिकार, यानी जंगल का दावेदार।
दूसरा एक बहुत बड़ा उपन्यास था, वह है हजार चौरासी की माँ। ये आप लोगों ने भी काफी सुना होगा, हजार चौरासी की माँ। इसके बाद उन्होंने अग्निगर्भ नाम का एक छोट छोटा गल्प यानी कि छोटी कहानी का संकलन भी किया था। इसके बाद मूर्ति या नीरेते मेघ या स्तनदायिनी, चोट्टी मुंडा, चोट्टी मुंडा और उसका तीर, इस तरह की कुछ उप, उन्होंने उपन्यास या कहानी संकलन भी लिखे और ज्यादातर वो संकलन आपके जनजाति और मुंडा जाति, विशेषकर मुंडा जाति पर उन्होंने काफी कार्य किया है। और वे बाद में उन्होंने लिखना वृद्धावस्था के कारण लिखना कम कर दिया था, मगर वे नियमित रूप से अलग-अलग पत्रिकाओं के संपादकियों में लिखती लिखती रही और किसी भी जन आंदोलन में सक्रिय रूप से जितनी भी उनकी अवस्थ-, जितनी भी उनकी उम्र रही हो, जितनी भी उनकी आयु रही हो, सक-, सक्रिय रूप से वे उनमें हिस्सा लेती रही और कभी भी वो पीछे नहीं हटी। उन्होंने मृत्यु पर्यंत अपने सामाजिक कार्यों को बरकरार रखा और उस चीज को उन्होंने कभी खत्म नहीं होने दिया। बात करते हैं उनके पुरस्कार की, तो पुरस्कार उन्हें जीवित काल में भी उन्हें कई पुरस्कार मिले हैं। तो उनमें सबसे पहला पुरस्कार उन्हें मिला है उन उन्नीस सौ उनासी में साहित्य अकेडमी मिला उन्हें अरण्येर अधिकार पर, जो जिस पुस्तक पर हम चर्चा करने जा रहे हैं उस अरण्येर अधिकार पर उन्होंने उन्हें साहित्य अकेडमी से नवाजा गया। इसके बाद उन्हें पद्मश्री भी मिला। 1986 में उन्हें पद्मश्री पुरस्कार से नवाजा गया। उन उन्नीस सौ छियानवे में उन्हें ज्ञानपीठ पुरस्कार प्रदान हुआ। उन्नीस सौ सत्तानवे में रोमन मैग्सेसे पुरस्कार उन्हें उसे सम्मानित किया गया। हाल ही में रोमन मैग्सेसे काफी चर्चा में आया था, यदि आपको ज्ञात हो तो भारतीय पत्रकार रवीश कुमार जी को ये सम्मान मिला है। तो रोमन मैग्सेसे पुरस्कार से उन्हें महाश्वेता देवी जी को भी सम्मानित किया गया था। 2006 में उन्हें पद्म विभूषण प्राप्त हुआ और दो दो हजार, अच्छा, इसके पहले 2003 में उन्हें फ्रेंच एक पुरस्कार प्राप्त हुआ है। फ्रेंच फ्रांस की एक बहुत बड़ी पुरस्कार है जिसे ऑफिसियर दे लॉर्ड्र दे जाहित लेत, यानी officier officer of the order of arts and literature, तो ये उन्हें पुरस्कार प्राप्त हुआ। इसके अलावा उन्हें बंग विभूषण 2011 में उन्हें बंग विभूषण भी प्राप्त हुआ है। तो ये कुछ पुरस्कार हैं जो उन्हें प्राप्त हुए हैं, परंतु उनकी ख्याति पुरस्कारों से पुरस्कारों तक सीमित नहीं है। वे खुद मानती हैं कि उनकी ख्याति जनसाधारणों के बीच, जो जनसाधारणों का जो दर्द है, जो शोषण है, उसको सामने लाने में है और उनका काम वही सार्थक होता है। वह खुद, वो स्वयं को एक इतिहासकार भी बताती हैं और उनके मतानुसार बिना इतिहास के कुछ नहीं होता है। राजवृंदों का इतिहास नहीं, बल्कि जनसाधारण की दृष्टि से इतिहास को देखने की चेष्टा करती हैं। ये उनके अपने वक्तव्य हैं कि बिना इतिहास के कुछ नहीं होता, राजवृंदों का इतिहास नहीं, बल्कि जनसाधारण की दृष्टि से इतिहास को वह देखने की चेष्टा करती है। इसका मतलब है, आज तक जितने भी इतिहास या कहानियां उनसे पहले लिखी गई, वो ज्यादातर मध्यम वर्गीयों या उच्च वर्गीयों की, राजाओं की या अलग अलग जो भी आपके उच्च मध्यम वर्गीय शहरियों शहरों में रहने वाले या गांव में भी अगर है तो ऐसे लोग जो उच्च वर्गीय ही रहे हैं उन पर ही लिखा गया है, मगर जनजातियों पर या जनसाधारणों पर, निचले तबकों पर उनके समय तक नहीं लिखा जा रहा था और उन्होंने उस पर अपनी आ, आ, अपनी कलम आगे बढ़ाई और उन्होंने कहा कि इतिहास को दोबारा देखने की जरूरत है, राजवृंदों की दृष्टि से नहीं बल्कि जनसाधारण की दृष्टि से, जनजातियों की दृष्टि से इतिहास को देखने की जरूरत है। ये जरूरत उन्होंने तब भी महसूस की थी जब वे जब पढ़ाती थी तो आदिवासी लड़कियां उनके उनसे बात करती थी कि हमने वीरों के बारे में काफी पढ़ा है, हमने अलग अलग वीरों के बारे में पढ़ा, हमने वीरों के बारे में जाना, सुभाष चंद्र बोस के बारे में जाना, नेहरू के बारे में जाना, सबके बारे में जाना, क्या आदिवासियों में कभी कोई शूरवीर नहीं रहे? क्या उनके बारे में कोई नहीं लिखता? क्या हमारे हमारे समाज में क्या वीरों की इतनी कमी है या शौर्य गाथाओं की इतनी कमी है? तो उन जब उनके बारे में वो जानने की कोशिश कर रही थी तब उन्हें पता चला कि उन शौर्य उन शौर्य गाथाओं को तो लिखा ही नहीं गया, उन शौर्य गाथाओं के बारे में कोई नहीं जानता। वे शौर्य गाथाएं जंगलों में शुरू होती है और जंगलों में ही खत्म हो जाती है। उनके बारे में कौन जानता है? वह आदिवासी समाज जानता है, जो अपने कहानियों, गानों, गीतों और अलग अलग किंवदंतियों में उस शौर्य गाथाओं को जिंदा रख रहा है, मगर उन्हें कहीं पे भी लिपिबद्ध नहीं किया जाता। लिपिबद्ध का अर्थ है लेखनी में उसको उतारा नहीं जाता। तो उन्होंने इस चीज का बीड़ा उठाया और उन्होंने कहा कि नहीं, इस चीज को खत्म करने की जरूरत है, इन्हें अब यह समय आ गया है कि जनजातियों के शौर्य को लिपिबद्ध करने की आवश्यकता है। उन उन्होंने जिस स्तर का संघर्ष किया है उस संघर्ष को लिपिबद्ध करने की आवश्यकता है।
तो ये एक महाश्वेता देवी का एक छोटा सा छोटी सी एक जीवन चरित थी। ये महाश्वेता देवी जी आ, आ, उनका वास्तविक नाम महाश्वेता घटक था मगर वे बाद के अप, उन्होंने कुछ कुछ अपने उपन्यास में क्योंकि उनकी उनका विवाह विजन भट्टाचार्य जी से हुआ था तो उन्होंने कुछ कुछ उपन्यास महाश्वेता भट्टाचार्य के नाम से भी लिखे हैं। परंतु अधिकतर उपन्यास उनके महाश्वेता देवी के नाम से ही लिखे गए हैं और वे उसी नाम से ज़्यादा परिचित हैं। तो महाश्वेता देवी जी वे आपका वे मूलतः एक सामाजिक कार्यकर्ता के रूप में और गरीब और पिछड़े जाति के पिछड़े जाति के आपके जितने भी उपन्यास है उस पर लिखा गया है। मैंने इस बारे में असित कुमार जी, मैंने इस बारे में अभी बोला ही, उन्होंने महाश्वेता देवी ने आदिवासी के ऊपर हज़ार चौरासी की माँ, वो भी आदिवासी के ऊपर लिखे गए उपन्यास है, वो लिखा गया उपन्यास है। इसके अलावा उन्होंने एक छोटा गल्प संकल, संकलन लिखा था, उसका नाम था चोट्टी मुंडा एवं उसका तीर। इसको Bangla में कहा चोट्टी मुंडा एवं तार तीर, वो भी लिखा गया था। तो और ज़्यादातर हज़ार चौरासी की माँ और आपका ये अरण्य अधिकार, ये सबसे ज़्यादा उनका चर्चा में आया है। इसके अलावा उन्होंने संघर्ष बोलकर एक चित्रायन किया था और हज़ार चौरासी की माँ तो शायद हाँ मूवी में भी आई है। और अरण्य अधिकार अग्निगर्भ बोलकर भी उनका एक छोट, छोटा गल्प यानी छोटी कहानी का भी एक संकलन है। और नीरेते मेघ, ये भी एक छोटी कहानी संकलन है। ये कुछ चीज़ें ज़्यादातर उनकी फ़ेमस हुई हैं, हज़ार चौरासी की माँ और अरण्य अधिकार। चलिए आगे बढ़ते हैं। आ, अब बात करती हूँ मैं आ, सबसे पहले अरण्य अधिकार पर। अरण्य अधिकार महाश्वेता देवी ने 1977 में लिखा और इसके लिए उन्होंने सबसे सबसे पहले तो मैंने बता ही दिया है कि उन्होंने अलग अलग जगह के दौरे किए थे। उनमें पुरुलिया, बांकुड़ा, मेदिनीपुर, वहाँ पे उन्होंने तीन मूलतः तीन चार जनजातियों से उनका ये हुआ, क्या कहते हैं, संवाद होता है। मूलतः तीन चार जनजाति थे, उसमें एक आपका मुंडा जनजा, मुंडा जाति और खेड़िया और लोधा, ये तीन चार जनजाति थे जिन पर जिनका जिनसे उनका संवाद होता है और उनकी ज्यादातर कहानियाँ इस पर ही आधारित है। तो सिंहभूम, हजारीबाग, रांची, अलग अलग इन जगहों पर वे जाती गई थी और उन्होंने एकदम जिसे कहते हैं ग्रास रूट लेवल, Bangla में उसे तृणमूल लेवल कहा जाता है। तृण मतलब घास और मूल मतलब उसका ग्रास रूट, तो तृणमूल लेवल कहा जाता है उसको Bangla में। ग्रास रूट लेवल पर जाकर उन्होंने उस पर काम किया है। और ये जो आपकी जो आपका जो उपन्यास है, इस ये उपन्यास लिया गया, इस उपन्यास को लिखने में उनका सबसे पहला जो इंस्पायरिंग जो चीज थी, उन्होंने कहाँ से प्रेरणा प्राप्त की और किसको आधारित करके उन्होंने इस उपन्यास को लिखा, वो था सुरेश सिंह की dust dust storm and hanging mist, dust storm and hanging mist, a study of Birsa Munda and his movement. ये एक किताब है, आप गूगल भी कर सकते हैं और जाहिर से शायद खरीद भी सकते हैं, वैसा कोई वो नहीं। Dust storm and hanging mist, a study of Birsa Munda and his movement, 1978 to 1901। तो ये इस किताब को आधारित कर उन्होंने इस कहानी को लिखा है। इस कहानी, इस उपन्यास में प्रधान चरित्र के रूप में बिरसा मुंडा है। बिरसा मुंडा जो आदिवासियों का जननायक है और उसी ने उसी ने इस पूरे ये इस पूरे उपन्यास का प्रधान नायक वही है। इसके साथ ही जो अलग-अलग उन्होंने किताबें लिखी हैं उस पर भी हमने तो चर्चा कर ही ली है। तो हम अब सीधा सीधी आ जाते हैं अरण्य अधिकार पर। किसी को कुछ पूछना है तो मैं दो मिनट समय ले लेती हूँ। चलिए आगे बढ़ते हैं। तो आ, अच्छा हाँ, एक बात पर तो हाँ आपका एक और ये है, मैं ये थोड़ा सा मेरे दिमाग से स्किप हो गया। सबसे अरण्य अधिकार पर चर्चा करने से पहले एक और चीज पर चर्चा करनी जरूरी है, वो है Bangla साहित्य पर। Bangla साहित्य पर हमने बात नहीं की, उस पर थोड़ा बात कर लेते हैं। Bangla साहित्य पर, Bangla साहित्य मूल, मूलतः दो धाराओं में हमेशा से बटी रही है। Bangla साहित्य दो धाराओं में बटी रही, एक है जो शहरी और मध्यम वर्गीय समाज को परिलक्षित करता है, जो शहरी और तथाकथित भद्र लोग जिसे कहा जाता है Bangla में, वे उस पर है। और दूसरा है, अच्छा दूसरा है जो आपका बृहत्तर जनसाधारण और ग्रामीण समाज पर है। तो Bangla साहित्य में दो तरह का है।
आदिवासी के ऊपर लिखा पहला उपन्यास मतलब Bangla में या फिर Hindi में, या मतलब किस सेंस में कहना चाहते हैं वो थोड़ा मेरे को क्लियर बताएं तो फिर मैं थोड़ा ढूंढ के बताती हूँ। बाकी मैं मेरी जा, जानकारी में Bangla साहित्य में, Hindi में, Hindi में मुझे थोड़ा देखना पड़ेगा। मैं तो Bangla साहित्य का ये तैयारी करके आई हूँ, तो Bangla में मैं बता देती हूँ। Bangla में दो ही उपन्यास ये मतलब लिखे गए थे। उसमें एक था कोल जाति का रोज नामचा, वो संजीव चंद्र चट्टोपाध्याय जी का था, और विभूति भूषण बंदोपाध्याय एक बड़े, बहुत बड़े लेखक रहे हैं, उनकी एक रचना थी आरण्यक। आरण्यक और कोल जाति रोजनामचा, ये दो चीजें लिखी गई, ये दो उपन्यास, एक और कोल जाति रोजनामचा उपन्यास भी नहीं था, वो एक तरह से धारावाहिक के रूप में चल रहा था। आरण्यक एक पूरा मतलब फुल फ्लेजेड उपन्यास था, तो फुल फ्लेजेड उपन्यास को उसमें कहा गया है। इसके अलावा विभूति भूषण अरण्यक पूरा फुल फ्लेजेड उपन्यास था, और उसके बाद आता है अरण्य, ये आपका अरण्य अधिकार यानी जंगल के दावेदार। तो मैं बात कर रही थी Bangla साहित्य की। अच्छा, मुझे सर ने भी कहा था क्वेश्चंस मैं लास्ट में लेती हूँ तो वो ज्यादा बेटर रहेगा, वरना बात कोई मतलब कोई सीरीज में बात कर रही हूँ तो उसका वो निकल जाएगा थोड़ा बीच में से। चलिए कोई बात नहीं। हाँ जी, तो मैं बात कर रही थी Bangla साहित्य की। तो Bangla साहित्य में मूलतः दो धाराओं पर लिखा गया है। उसमें Bangla में सबसे पहला उपन्यास लिखा गया आपका दुर्गेश नंदिनी। मतलब और भी बाकी उपन्यासों को माना गया है, मगर एक फुल फ्लेजेड उपन्यास जिससे कि पाठकों की रुचि Bangla साहित्य में बढ़ती है, वो है दुर्गेश नंदिनी। वो बंकिम चंद्र चट्टोपाध्याय का उपन्यास है और बंकिम चंद्र चट्टोपाध्याय जी ने दुर्गेश नंदिनी लिखा, और उसके बाद Bangla साहित्य में उपन्यासों की पॉपुलैरिटी बढ़ती है। ये वैसा ही है जैसे Hindi साहित्य में आपका ये चंद्रकांता, चंद्रकांता लिखी गई, तो चंद्रकांता के बाद Hindi साहित्य में उपन्यासों की पॉपुलैरिटी बढ़ी। उसी तरह Bangla में दुर्गेश नंदिनी का वैसा ही कुछ स्थान है। उसके बाद बंकिम चंद्र चट्टोपाध्याय का नाम बहुत ही सम्मानजनक रूप से लिया जाने लगा। Bangla साहित्य में बंकिम चंद्र चट्टोपाध्याय के बाद रविन्द्रनाथ ठाकुर, रविन्द्रनाथ ठाकुर जी का भी वहां पे आविर्भाव होता है। बंकिम चंद्र चट्टोपाध्याय ने कई अलग अलग कहान उपन्यास भी लिखे, जिसमें आपका कपाल कुंडला, कपाल कुंडला काफी फेमस उपन्यास है उनकी, तो कपाल कुंडला भी है, दुर्गेश नंदिनी तो मैंने कहा ही। एक और है शशिकांतेर व्हील, विल मतलब विल विल को क्या कहते हैं, वसीयत। शशिकांतेर विल यानी शशिकांत की वसीयत। तो आ, मगर इन सब में ज्यादातर जो उनका जो उपन्यास की शैली थी Bangla में वो अंग्रेजी साहित्य से ही आई है और बाद में Bangla साहित्य से वो Hindi साहित्य की तरफ आगे बढ़ी है। तो आ, जो उपन्यास की शैली है वह अंग्रेजी साहित्य पर है, अंग्रेजी साहित्य का लिया गया है। तो और उसमें ज्यादातर शहरी जीवन को उन्होंने उसमें दिखाने का प्रयास किया है। तो बंकिम चंद्र चट्टोपाध्याय की बंकिम चंद्र चट्टोपाध्याय के उपन्यास जो हैं वे आ, कुछ आदर्शों को भी फॉलो करते हैं। उनके उपन्यासों में जो मध्यम वर्गीय या उच्च वर्गीय संभ्रांत परिवार, जमींदार परिवार, इन परिवारों का आ, आपको चित्रण मिलेगा, इन परिवारों का चित्रण मिलेगा, सामंत या जमींदार परिवार। और ये परिवार जीविकोपार्जन के नाम पे बहुत ज्यादा कुछ करते नहीं है, क्योंकि जमींदारी है तो घर घर बैठे जमींदारी मिल जाती है, तो उन्हें जीविकोपार्जन के लिए कुछ ज्यादा संघर्ष करना नहीं पड़ता और पारिवारिक मतभेद के ऊपर ही ज्यादातर उनकी कहानियां या उपन्यास रहे हैं। इसके अलावा उन्होंने आदर्शों का बहुत गूढ़ रूप से फॉलो किया है बंकिम चंद्र चट्टोपाध्याय जी ने। तो उन्होंने आदर्शों का कैसे फॉलो किया, जैसे कोई उन्होंने अगर किसी विधवा विधवा स्त्री का किसी पुरुष के साथ अगर प्रेम दिया है, दिखाया है, तो अंत में उस उस विधवा स्त्री को उन्होंने उसका उसकी मौत भी दिखा दी है और वो गोली मार के वो अपना मतलब खुद की हत्या भी कर लेती है। तो उन्होंने आदर्शों से, अब जैसे उस समाज की का डिमांड था, जैसे उस समाज में वो पले बड़े थे, तो उस हिसाब से उन्होंने अपनी रचनाओं में उस आदर्शों को दिखाया है। बा, उसके बाद आते हैं रविंद्रनाथ ठाकुर। रविंद्रनाथ ठाकुर जी जब आते हैं तो उन्होंने कुछ कुछ चीजें अपने उपन्यासों में एक आंदोलन के रूप में प्रकट किया है। हाँ, एक और बात मैं बताना भूल गई, बंकिम चंद्र चट्टोपाध्याय जी का जो उपन्यास है वे कुछ कुछ धार्मिक उपन्यास, धार्मिक लेवल पर भी चला जाता है। जैसे कि उनकी एक उपन्यास आनंद मठ, तो आनंद मठ तो हाँ शायद बंकिम चंद्र की थी ना, मैं थोड़ा सा वो हो रही हूँ क्योंकि मैंने इस बारे में अभी पढ़ा नहीं है ज्यादा। हाँ, आनंद मठ तो शायद बंकिम चंद्र की थी, मैं एक बार थोड़ा कंफर्म कर लेती हूँ क्योंकि गलत बताना मुझे ठीक नहीं लगता है। हाँ, बंकिम चंद्र की थी, मैं थोड़ा कंफ्यूज हो गई क्योंकि काफी दिनों पहले पढ़ा था। अच्छा, तो आनंद मठ, तो आनंद मठ में उन्होंने जो धार्मिक चीज को उन्होंने दिखाया है, धार्मिक संग्राम को दिखाया है, वो धीरे धीरे धार्मिक ललकार में परिवर्तित हो जाता है, तो उस चीजों को रखा है। रविंद्रनाथ अपने उपन्यासों में क्या करते हैं, गोरा नाम की उपन्यास वो रवि रविंद्रनाथ या फिर चोखेर बाली आपने सुना होगा शायद, जिसको आंख की किरकिरी Hindi में कहा गया है। तो रविंद्रनाथ के उपन्यासों में यह चीज थोड़ी आदर्श जो चीज है वो थोड़ी सी हटकर वे आपस की आपस की जो मानसिक द्वंद है, पारिवारिक द्वंद या मनुष्य के भीतर के द्वंद को ज़्यादा प्रकट करते हैं रविन्द्रनाथ और पारिवारिक पारिवारिक संबंधों को उन्होंने और गूढ़ रूप से उजागर उजागर किया है जितनी बंकिम चंद्र के उपन्यास में नहीं थी। तो और उनकी जो नायिका है, वह नायिका आदर्शों को पूरी तरह से फॉलो नहीं करती है और उन्होंने इस चीज़ को थोड़ा सा और वास्ट तरीके से दिखाया है। अगर उनकी नायिका किसी पर पुरुष से प्रेम करती है तो अंत में वो आप डिफरेंस सम, समझ सकते हैं कि अंत में वो काशीवासी हो जाती है मगर खुद को मारती नहीं है। तो ये डिफरेंस आता है कि जब आ, आप आदर्श को थोड़ा थोड़ा क्योंकि छोड़ने लग जाते हैं जैसे कि आपका बंकिम चंद्र का उपन्यास हुआ नहीं मैं कह रही रविंद्रनाथ रविंद्रनाथ की जो अपनी शिक्षा दीक्षा थी वो ब्राह्म थे तो ब्राह्म ब्राह्मवादी विचारधारा उनके अंदर थी तो वो विचारधारा उनकी चली है। तो इसके बाद आता है, इसके बाद बंगाल में उपन्यास का स्वर्ण युग आता है और वह वह देखता है कि वो जैसे बंदोपाध्याय त्रयी, जैसे ताराशंकर बंदोपाध्याय विभूति भूषण बंदोपाध्याय या मानिक चंद्र बंदोपाध्याय, ये सब नाम जुड़ते हैं और बहुत सारी बहुत सारे उपन्यास इस समय में लिखे गए हैं। कल्लोल साहित्य संघ का की रचना सृजन होता है, जिसमें बड़े बड़े उपन्यासकार भाग लेते हैं। और इसमें ही आपके ताराशंकर और विभूति भूषण बंदोपाध्याय का नाम आता है। इन्होंने धीरे धीरे उपन्यासों को मध्यम या उच्च वर्गीय उपन्यास चरित्रों से हटाकर ग्रामीण वर्गीय उपन्यास चरित्रों तक लेकर आते हैं। इनमें कौन कौन से, इसमें जैसे वही मैंने कहा जो बृहत्तर जनसाधारण है, बड़े सा, बड़े स्केप में वो चले जाते हैं। आ, और मगर अभी भी वे पूरी तरह से निचले तबके को नहीं दिखाते हैं। गाँव में भी अगर रहते, जैसे पथेर पांचाली है जिस पर सत्यजीत राय ने बहुत एक अच्छी मूवी बनाई थी, वो आपका विभूति भूषण बंदोपाध्याय की रचना है। तो पथेर पांचाली है या फिर जो भी है, तो ये सब जो रचनाएँ हैं, इसके अलावा जो एकदम निचले तबके और परित्यक्त लोगों पर भी उस समय कोई एक व्यक्ति लिख रहा था और वो है शरद चंद्र चट्टोपाध्याय। शरद चंद्र चट्टोपाध्याय की जितनी भी रचनाएँ हैं, शरद चंद्र चट्टोपाध्याय की जितनी भी रचनाएँ हैं, वे निचले और परित्यक्त लोगों पर है आधारित है। उन उन रचनाओं में एक है चरित्रहीन चरित्रहीन है या ये आपकी नाम याद नहीं आता। <laughs> तो चरित्रहीन है, दूसरी आपकी अचानक से नाम याद नहीं आता। <laughs> अरे हाँ, देवदास है। वह देवदास तो काफी बनेदी परिवार, बनेदी, बनेदी Bangla टर्म है। बनेदी मतलब आपका संभ्रांत परिवार, संभ्रांत परिवार। देवदास काफी संभ्रांत परिवार से जुड़ा हुआ था। इसके अलावा आपकी ये है प्रमुख कृतियों में और क्या आती है शरद चंद्र की, अभी याद भी नहीं आता अचानक से, थोड़ा सा मैं कंफ्यूज हो जाती हूँ। हाँ, परिणीता हुई, ये भी काफी संभ्रांत परिवार पर आधारित है। बिराज बो हुआ, ये भी का है। और आपकी अरक्षणीय, चंद्रनाथ, चरित्रहीन, देना पावना, श्रीकांत, श्रीकांत, श्रीकांत पर भी वह काफी उन्होंने काम किया है। हाँ, नहीं धन्यवाद, मुझे मिल गया। <laughs> तो दरअसल शरद शरद चंद्र पर मैंने काफी पहले पढ़ा था, थोड़ा सा मेरा, जबकि मैंने ये सब का, काफी पढ़ी है, मगर उनकी कहानियों और उपन्यासों में गरीब तबकों का, अगर आप पढ़ते हैं, मैं इस मामले में कुछ कहना भी चाहूंगी अपने श्रोताओं से जो यहाँ के विद्यार्थी हैं, शरद चंद्र को अगर समझना है तो जरूर महेश पढ़े। उनकी एक कहानी है महेश, बहुत अच्छी कहानी है, तो आप जरूर पढ़े। एक मुसलमान की कहानी है जिसको गांव, पूरे गांव में परित्याग कर दिया गया था, तो उस ये कहानी जरूर पढ़े। तो ऐसी कुछ कहानियां हैं जो बहुत दिल को छूती हैं, और शरद चंद्र इसके लिए बहुत ही एक अलग तरह के कहानीकार और उपन्यासकार माने जाते हैं। उनकी कहानियां आदर्श को पूरी तरह फॉलो नहीं करती है, उनकी कहानियां वास्तविक धरातल पर आके जन्म लेती है। तो यही ये बात रही कुछ Bangla साहित्य की। इसके बाद Bangla साहित्य में काफी लिखा गया, बहुत सारी नए नए रचनाकारों ने उसमें भाग लिया, और अभी भी Bangla साहित्य, अभी Bangla साहित्य में मनोवैज्ञानिक जो दौर है उस पर लिखा जा रहा है। दो तरह की चीजों, एक मनोवैज्ञानिक आदमी या मनुष्य के अंदर की कुंठाओं और चरित्रों का गूढ़ विश्लेषण जो होता है वो Bangla साहित्य में किया जा रहा है। इसके साथ ही समा, समाज को बदलने के लिए जो भी कुछ लिखा जा सकता है उस पर भी Bangla साहित्य में काफी जोर दिया जा रहा है। तो आ, आगे बढ़ते हैं। दत्ता, हाँ दत्ता भी बहुत अच्छी, बामन की लड़की, विप्रदास, ये सब शरद चंद्र की बहुत अच्छी अच्छी रचनाएं हैं। चलिए हमारा टॉपिक शरद चंद्र नहीं है, शरद चंद्र पर बोलने के लिए तो मैं थोड़ा भावुक हो जाती हूँ, क्योंकि शरद चंद्र भावुक होने वाले थोड़े रचनाकार भी हैं। उनकी कहानियां वास्तविक रूप से आपके दिल को छू छू जाती है, आपको उसको मतलब आप चाहकर भी उसे इग्नोर नहीं कर सकते, वो कहानी आपके जीवन में बस जाती है। खैर महादेव वर्मा, सॉरी महाश्वेता देवी पर आगे बढ़ते हैं। तो महाश्वेता देवी जब आई, अच्छा मैं इस दो मिनट चाहूंगी पहले आदिवासी के ऊपर जो पहले Hindi में पहला उपन्यास मैं थोड़ा सा ढूंढ लेती हूँ, शायद मुझे मिल जाएगा।
हाँ, मैम हिंदी साहित्य में अगर बात करें आ, आ, हिंदी साहित्य में जैसे किसी ने पूछा ना आदिवासी साहित्य, तो मुझे नहीं लगता ऐसा कोई एक फिक्स उपन्यास है, क्योंकि अगर हम लोग बात उस पर करें उन्नीसवीं शताब्दी के बाद ज्यादातर ये कहा जाता है कि जो भी आदिवासी,
जी। हाँ जी, हाँ जी, हाँ जी। नहीं, किसी से तो शुरुआत हुई होगी भाई।
हाँ हाँ, शुरुआत तो हुई होगी जैसे उन्नीसवीं शताब्दी बात तो अलग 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 ऑथर की बात करें तो कोई कहते हैं रथ के पहिए जो देवेंद्र सत्यार्थी की है, जो 1940 के लगभग आई वो है। कोई कहते हैं कब तक पुकारूं को कह देते हैं रंगिया राघव की जो है, सूरज की किरण छांव राजेंद्र अवस्थी के उसे कोई कहता है, जंगल के फूल राजेंद्र अवस्थी के उसे कोई कहता है।
हम्म। रथ हम्म, हम्म।
लेकिन हम लोग देखते तो
यहाँ तक तो मो- प्रेमचंद की गोदान को भी एक तरह से कहा जा सकता है कि मतलब, या फिर सदगति है, सदगति है
हाँ हाँ हाँ, प्रेमचंद ने कई सारे उन्होंने, जी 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 जी, जहाँ पे उसने जाति प्रथा को सामने ला करके रखा।
तो उस जाति प्रथा को सामने लाते हैं।
तो अगर एग्जैक्ट एक बात करें जी मैम, तो जैसे किसी ने पूछा था ना, तो एग्जैक्ट अगर बात करूँ तो हिंदी साहित्य में अलग अलग ऑथर अपने मत से रख सकते हैं, पर मैंने जहाँ तक पढ़ा है किसी एक को आज तक कंफर्म रूप में नहीं कहा गया।
जी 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 जी। हाँ, यहाँ पे लिखा है, मिल गया मेरे को।
जी जी जी।
अ, वॉल्टर भेंगरा ने झारखंड अंचल और वहां के जीवन को केंद्र में रखते हुए सुबह की शाम उपन्यास लिखा था। इसे हिंदी का पहला आदिवासी उपन्यास माना जाता है, सुबह की शाम। और पीटर पाल एक्का ने जंगल के गीत लिखा है। तो ये दो उपन्यासों को हिंदी हिंदी में सबसे पहले आदिवासी उपन्यास माने जाते हैं। तो ये मेरे को मिला है, जबकि आदिवासी उपन्यास पर ज्यादा, दलित उपन्यास पर मेरे को थोड़ा आइडिया है, आदिवासी पर ज्यादा नहीं है, इसीलिए Bangla पर मैं तो बता सकती हूँ। आरण्यक है, आरण्यक बहुत फेमस है, मतलब इसके लेवल की है पूरी। चलिए आगे बढ़ती हूँ सर, अकेले बोलना बहुत मुश्किल है, <laughs> ये सही बात है। <laughs> आ, तो ये हो गया Bangla साहित्य पर। Bangla साहित्य पर रविंद्रनाथ का बहुत बड़ा एक कह सकते हैं, रविंद्रनाथ का योगदान, उसका प्र, उनका प्रभाव बहुत गहरा रहा है। उपन्यास हालांकि उन्होंने बहुत ज्यादा लिखे नहीं है, मगर Bangla में कहा जाता है कोई ऐसी कोई विधा नहीं है जिसपे रविंद्रनाथ जी की कलम नहीं चली है। तो उपन्यास भी उसका एक अंग है। बाकी गोरा उनकी काफी फेमस उपन्यास है और चोखेर बाली भी काफी फेमस उपन्यास है। चलिए आगे बढ़ते हैं। आ, न, तो हम बात कर रहे थे अरण्येर अधिकार की। तो अरण्येर अधिकार मूलतः जैसा कि मैंने कहा कि बिरसा मुंडा के जीवन चरित्र पर आधारित उपन्यास है। बिरसा मुंडा का जीवन आ, इस नहीं, इस पूरे उपन्यास का, की जो शुरुआत होती है वह बिरसा मुंडा के की मृत्यु से होती है। यानी कि बिरसा मुंडा अपने पूरे जीवन काल को अतिवाहित करते हुए, कुछ बिरसा मुंडा के बारे में पहले सुन लेते हैं, उसके बाद आगे बढ़ते हैं। बिरसा मुंडा का जो बिरसा मुंडा की जो जी, का जो जीवन रहा है वो काफी एक तरह से बहुत ही वैविध्यपूर्ण जीवन था। यानी कि उन्होंने वो मात्र 26 वर्ष की उम्र में उनकी उनका देहांत होता है, परंतु 26 वर्ष की उम्र तक उन्होंने सबसे पहले क्रिश्चियन मिशनरी स्कूल में उन्होंने पढ़ाई की। इसके अलावा उन्होंने अलग अलग मिशनरीज कॉलेज और स्कूल वगैरह अटेंड किए और ईसाई क्रिश्चियन धर्म से उनका बहुत ही गहरा एक ताल्लुक रहा है। वो एक समय क्रिश्चियन धर्म से इतना ज्यादा प्रभावित हुए थे कि उनके जीवन का एक बहुत बड़ा पार्ट था कि मैं पढ़ाई क्या करोगे बच्चे, तो पढ़ाई लिखाई सीखूंगा, उसके बाद क्या करोगे तो बाइबल और यीशु का प्रचार करूंगा, उसके बाद क्या करोगे तो उन्हें नहीं पता। तो वो उन्होंने कहा तब जब होगा तब देखा जाएगा। तो एक समय मगर धीरे धीरे उनको उसमें भी एक आडंबर दिखने लग गया, बाह्य आडंबर दिखने लग गया, हिंदू धर्म में भी उन्हें वो आडंबर दिखने लगा। तो उन्होंने धीरे धीरे एक नए धर्म की स्थापना करनी शुरू की। वह धर्म वो धीरे वो एक समय वैष्णव धर्म से बहुत प्रभावित हुए, तो उन्होंने शाकाहारी खाने पर बहुत जोर दिया। तो एक नए धर्म का प्रत्यावर्तन करने का, हालांकि वह धर्म अब एक्टिव नहीं है, परंतु उनके समय में उन्होंने उस धर्म के प्रत्यावर्तन की शुरुआत की थी। और इस तरह से वह अपने समाज और जनजातियों के जीवन में इस तरह से वे प्रवेश किए कि उन, लोग उन्हें ही भगवान का दर्जा देने लग गए। और आज भी आदिवासियों के समाज में बिरसा मुंडा को भगवान के रूप में माना जाता है। तो तो ये कहा, इस कहानी की, इस उपन्यास की जो शुरुआत होती है वह जेल से होती है। बिरसा मुंडा के आंदोलन के उपरांत जब वो जेल में कैद हो गए, वहां पे उन्हें कॉलेरा और हैजा, मतलब हैजा की बीमारियां हुई और उसके बाद उनका उनका देहांत हुआ, क्योंकि उन्हें कोई इलाज नहीं मिल सका, उन्हें उनका इलाज नहीं करवाया गया। तो वहां पे छब्बीस वर्ष की उम्र में छह जून उन्नीस उन्नीस सौ में उनका देहांत होता है। तो वहां से यह कहानी शुरू होती है। उनके देहांत से ही एक उपन्यास में काला अंधेरा सा छा जाता है और शुरुआत में ही सबको लगता है कि उनका उनके जीवन से एक सूरज की सूरज का अस्त हो गया है और उनके जीवन मतलब अब भगवान नहीं रहे और उनका जीवन अब कहीं जाने वाला नहीं है। तो वहां से और उसके बाद यह उपन्यास फ्लैशबैक में चलती है, फ्लैशबैक में चलती है और फ्लैशबैक में दिखाया जाता है कि किस तरह से बिरसा मुंडा एक अपनी धीरे धीरे अपने समाज में आगे बढ़ बढ़ के किस तरह से वे एक क्रांतिकारी नेता के रूप में प्रकट होते हैं। इसका पूरा वर्णन आपका इस अरण्य अधिकार उपन्यास में आपका किया गया है। तो सबसे पहले ये एक और बात इसमें जाननी जरूरी है कि क्रांति की जरूरत पड़ी क्यों, क्रांति की जरूरत पड़ी क्यों, इस बारे में है कि जब जो मुंडा या कोई भी जनजाति जनजाति लोग थे, जो भी आपका समाज था, वे मूलतः क्या करते हैं कि वे जंगलों में रहते हैं और जंगल का कोई एक स्थान वह काट के अलग कर उस उसे साफ करके वहां रहते हैं और वहां उन वहां वे जीवन यापन करते हैं। इस तरह का उनका समाज रहा है। मगर एक समय क्या हुआ कि आ, उस जंगल के उस प्रांत पर जिस जिसमें वे रहते थे वहां पे लगान डाल दिया गया और इसके लिए वे तय भी राजी भी हो गए कि उन लगानों को वह चुकाते थे। मगर धीरे धीरे उस लगान की कीमत धीरे धीरे बढ़ती चली गई और वो मतलब दुगने से भी कई गुना ज्यादा हो गई और इनके लिए लगान चुकाना असंभव हो गया, क्योंकि मूलतः जनजाति समाज के लोग थे, उस आ, आ, एक पैसे की आय बोल के उनके पास कुछ नहीं थी, ज्यादातर वो प्रकृति के साथ ही रहते थे और प्राकृतिक रूप से रहते थे। तो धन की आय उनके जीवन में बहुत ज्यादा घटती नहीं थी, मगर लगान उन्हें पूरा पूरा चुकाना पड़ जाता था। तो उससे क्या हुआ कि लगान जब बढ़ता गया तो उन्हें साहूकारों, जमींदारों से ऋण लेना पड़ गया और ऋण जब वो चुका नहीं पाए, स्वाभाविक बात है कि ऋण जब वो नहीं चुका पाए तो धीरे धीरे वे उनकी गुलामी और बेगारी करने के लिए विवश हो गए। गुलामी और बेगारी जब सहन के बाहर हो जाती है तब आंदोलन या संघर्ष का जन्म होता है, विद्रोह का जन्म होता है। एक समय उन्हें लगा कि हम ये तकलीफ क्यों झेल रहे हैं, हम हम यहाँ पे यहाँ तक कि ये एक उपन्यास में भी एक ये है आपका एक पंक्ति है आपके उपन्यास में, वह पंक्ति ये है कि मुंडा के जीवन में चावल एक बहुत ही महत्वपूर्ण चीज है। चावल जो है वो मुंडा के जीवन में हमेशा बहुत ही महत्वपूर्ण रहा है। तो मुंडा तो बिरसा मुंडा की जीवन की एक बहुत बड़ा सपना रहा है कि वो अच्छा चावल खा सके। और उसके मन में था कि दीकू लोग, दीकू यहाँ पे किनको कहा गया है, दीकू यहाँ पे उच्च जाति के लोगों को कहा गया है, जो भी जनजाति से बाहर है उन्हें दीकू कहा गया है। तो बिरसा को हमेशा ये लगता था कि आ, अगर दीकू लोग अच्छा चावल खा सकते हैं तो मैं क्यों नहीं, मैं आ, दीकू लोग, दीकू का चावल और मेरा चावल अलग अलग क्यों है। तो चावल एक बहुत, दीकू का चावल एक बहुत बड़ा कारण था, बहुत बड़ा सपना था बिरसा मुंडा का। और अच्छा चावल खाना, तो इसी तरह कुछ कुछ चीजें, अच्छा चावल खाना, अच्छी जिंदगी जीना, अच्छे अच्छा खाना खाना, अच्छे कपड़े पहनना, एक बहुत ही साधारण सी कुछ मांगे होती है, वह भी ये आदिवासी समाज पूरा करने में अक्षम था। और सबसे बड़ी बात ये कि इन समाज को प्रकृति गोद में पूरी तरह से छोड़ा नहीं जा रहा था। यहाँ तक कि वो जिस जमीन को काट के अपना घर बनाते थे, जिस जंगल को काट कर अपना घर बनाते थे, उस जंगल, उस जमीन तक को हड़प लिया जा रहा था। तो एक समय उन्होंने कहा कि उन्होंने, उनके मन में यही बात आई और यही बात बिरसा मुंडा ने रखी कि जंगल ही हमारा हम, हमारी माँ है तो हमें इसके लिए दूसरे को पैसे देने या लगान देने की क्यों आवश्यकता है। यहाँ से ही विद्रोह का जन्म होता है। तो सबसे पहले उन्होंने इस विद्रोह के विद्रोह को पूरा पूरी शुरू नहीं किया। उन्होंने लगान लगान या इस शोषण के विरोध में, जैसे कि कोई पालकी जाती थी तो उस पालकी को उठाने के लिए आदिवासी समाज के लोग आते थे और अलग अलग घर के काम और बेगारियों में समाज के लोग आते थे, तो ऐसे लोग थे। खैर, तो मैं तो उन्हें धीरे धीरे लगा कि नहीं, इस तरह से हम शोषित होके कितना दिन जिएंगे। तो उन्होंने अल, आ, समाज के दूसरे तबकों तक अपनी बात पहुंचाने की कोशिश की। उन्होंने ब्रिटिश तक अपनी बात पहुंचाने की कोशिश की। उन्होंने ईसाई मिशनरियों और हिंदू धर्मला धर्मावलंबियों के पास अपनी बात पहुंचाने की कोशिश की। उन्होंने उनकी मदद मांगी और दोनों ने ही उनकी मदद करने से इनकार कर दिया, क्योंकि दोनों ही धर्मावलंबी, भले ही ईसाई मिशनरी आदिवासियों को कन्वर्ट करने में विश्वास रखते थे, मगर वे उन्हें भी <coughs> हे दृष्टि से देखते थे। मैं थोड़ा पानी पी लूं? चलिए, धन्यवाद। तो किसी ने भी उनकी मदद नहीं की और अंत में आ, उनके अंग्रेजी समाचार पत्रों तक में इस बात का उल्लेख होता है कि उनके नेताओं ने यह कहना शुरू कर दिया कि ईसाई ईसाई मिशनरी या अन्य धर्मावलंबी, ब्रिटिश सरकार, जमींदार, साहूकार कोई भी हमारी मदद करने नहीं करेगा, हमें अपने लोगों में से ही इस चीज का हल निकालना पड़ेगा, अपने लोगों में से ही इस विद्रोह की शुरुआत करनी होगी। और बिरसा मुंडा उन्हीं अपने लोगों में से एक था, वही एक अपना आदमी था जो उनके समाज से निकला था और विद्रोह की एक संगठन की, एक संगठित विद्रोह की क्षमता रखता था। तो बिरसा मुंडा का आविर्भाव वहीं से होता है और उन्होंने विद्रोह का, उनके विद्रोह का नाम था उलगुलान। उलगुलान विद्रोह के माध्यम से उन्होंने ब्रिटिश सरकार के खिलाफ अपना विद्रोह जारी रख जारी रखा है। ब्रिटिश सरकार ब्रिटिश सरकार के लगा अनुचित लगान के खिलाफ अपना विद्रोह जारी रखा और उसे किया। अच्छा, इसमें एक और इसमें एक और बात मैं कहना चाहती हूँ कि उनका जो पह, अच्छा उनका जो पहला विद्रोह था वो अठारह सौ पचानवे में पंचानवे में रखा था, वो उनका पहला विद्रोह था। अठारह सौ सत्तानवे में उन्होंने दोबारा जेल से छूटे और दोबारा मुंडाओं को संगठित किए और 6 जून को दोबारा वे जेल जेल में जब वो गए और उसके बाद उनकी मौत हो जाती है।
तो मुंडाओं के लिए बिरसा भगवान के रूप थे, अंग्रेजों के लिए विद्रोही और भारतवासियों के लिए वे स्वाधीनता कामी नेता के रूप में जाने जाते हैं। तो एक और बात इसमें कही जाती है कि ब्रिटिश सरकार सोचती थी कि मुंडाओं का जो विद्रोह है वो प्रशासन के खिलाफ है, मगर वो कभी भी प्रशासन के खिलाफ नहीं था, वह था दरअसल सामाजिक और आर्थिक शोषण के खिलाफ वो विद्रोह था। उनका मानना था कि जो जंग, जो अरण्य, जो जंगल हमारी माँ है और उसके हम प्राकृतिक दावेदार हैं, तो इस, इसके लिए हमें दूसरे को लगान देने या दूसरे से शोषित होने की, बेगारी करने की क्यों आवश्यकता है। तो उनका विद्रोह कभी भी सरकार की ओर नहीं था, सरकार से इसलिए था क्योंकि सरकार लगान वसूलती थी, मगर उनका विद्रोह उससे बड़ा था, आर्थिक और सामाजिक शोषण के खिलाफ था, अपनी पहचान और अपनी अस्मिता के लिए था, अपनी पहचान बनाने के लिए था कि नहीं, हम बेगारी करने और इसके मजदूरी करने के लिए नहीं पैदा हुए हैं, हमारी अपनी संस्कृति है, हमारी अपनी पहचान है, वह पहचान हमें मिलनी चाहिए। तो बिरसा मुंडा तो बिरसा मुंडा की पूरा का पूरा विद्रोह ही इसी पर आधारित था, मगर ये विद्रोह ज्यादा दिन नहीं चल सका। उसका कारण यही है कि जो अंग्रेज ये थे, अंग्रेज के पास लंबी सेनाएं थी और अलग-अलग हथियार थे, तो इस उनके सामने यह विद्रोह ज्यादा दिन नहीं टिक सका। परंतु बिरसा मुंडा की मौत के साथ ही, बिरसा मुंडा जिस साल उनका देहांत होता है उसके साथ ही उस साल ही चोट्टी मुंडा का जन्म होता है और यह विद्रोह मरता नहीं है, बल्कि चोट्टी मुंडा आके इस विद्रोह को आगे बढ़ा ले जाते हैं और एक दूसरा जननायक पैदा होता है और यह विद्रोह आगे बढ़ता जाता है। ये वह गाथा है जो किसी किसी भी इतिहासकार की इतिहास में नहीं कही गई है। अगर कही भी गई है तो उस दृष्टि से नहीं कही गई है, जनजातीय दृष्टि से नहीं कही गई है। बिरसा मुंडा की विद्रोह में एक और बात जो महाश्वेता देवी ने अपने उपन्यास में आ, कही है कि बिरसा मुंडा अपने भले ही विद्रोह कर रहे थे, मगर उनका अपने समाज और अपने जीवन के साथ, अपने सामाजिक जीवन और परिवार के साथ बहुत ही गहरा लगाव था। वे विद्रोहियों को अपना आ, मतलब घर परिवार का सदस्य मानते थे। तो उन जब उनका जब वे उन्हें एक समय लगने लगा कि उन वे अरेस्ट होकर रहेंगे, उनके पास और कोई उपाय नहीं है, वे पकड़े जाने की दिशा में ही जा रहे हैं, तब उन्होंने अपने साथियों से कहा था, जो महाश्वेता देवी ने अपने उपन्यास में उकेरा है, वह ये है कि मजिस्ट्रेट के सामने जब जिरह होगी, तुम 400 मुंडा यही कहना कि तुम मुझे नहीं पहचानते, मैंने क्या कहा था तुम नहीं समझते थे, कुछ भी समझे बिना यह उलगुलान किया था।
मुझे ठग धोखेबाज कहो, सब लोग गाली दो, नुकसान नहीं है, लेकिन तुम सब बच जाओ, मुझे इसी से शांति मिलेगी। तो उनका आ, उनका मानना था कि विद्रोह करने के लिए सबसे पहले ज़िंदा रहना ज़रूरी है, तो भले एक पकड़ा जाए उसके कारण और 400 लोग नहीं पकड़े जाए और 400 लोग उनके लिए उस, उस उनका हानि ना हो, वो भले ही झूठ बोलकर बच जाए मगर वह बचे और फिर से इस विद्रोह की आग में अपनी आहुति दे, विद्रोह फिर से इस चिंगारी को भड़काए रखे और इस चिंगारी को कभी खत्म ना होने दे। तो ये कुछ चीज़ें थी। आ, और किसी को कुछ बात करनी है इस बारे में? इस उपन्यास के ज़रिए लेखिका का क्या उद्देश्य था, ये तो <laughs> काफ़ी बात हो गई, खैर चलिए दोबारा बात कर बोलती हूँ। उपन्यास लेखिका का मूल उद्देश्य इस उपन्यास है, इसके परवर्ती जितने भी उन्होंने रचनाएँ की हैं उसका मूल उद्देश्य यही था कि जनजाति या निचली जातियों के स्वाभिमान को जगाना। और जो मैंने कहा कि उनकी एक छात्रा ने ये बात उठाई थी कि हम अपने शूरवीरों को नहीं जानते, तो उनकी पहचान से उन्हें जागरूक कराना कि नहीं, आपकी अपनी पहचान है, आपकी अपने विद्रोह की एक लम, विद्रोह का एक लंबा इतिहास है। आप आप आज जिस जगह पर हो, जिस समाज में हो, उसके लिए एक लंबा इतिहास है, एक संघर्ष की गाथा है, उसको एक स्वर देना, उसको मुख्य धारा में लाना, यानी कि मुख्य साहित्य में लाना, साहित्य में उसको उकेरना। इसके अलावा अन्य पाठक वृंद जो मुख्य धारा के पाठक वृंद है, जिन्होंने इस चीज को कभी पढ़ा नहीं है, इस उन्हें इस बारे में अवगत कराना। बिरसा मुंडा के बारे में जब महादेव महाश्वेता देवी लिख रही थी तब ज्यादातर लोग नहीं जानते थे। तो इस इस, इस संघर्ष से, इस शौर्य गाथा से अवगत कराना, जनजातियों की अस्मिता की पहचान कराना और उन्हें मुख्य धारा से जोड़ना, तो ये सब कुछ चीजें थी जो वे आ, अपने उपन्यास के माध्यम से कहती हैं। उन्होंने इसमें बिरसा मुंडा के धार्मिक जीवन पर बहुत ज्यादा चर्चा नहीं की है। उनके उपन्यास का मुख्य स्वर संघर्ष, संग्राम और विद्रोह रहा है और उलगुलान रहा है। वो आ, और उन्होंने अपने हर उपन्यास, इसके अलावा जितनी भी रचनाएँ की हैं, उन्होंने अलग अलग तरीके से उनके संघर्षों को उसमें उतारा है और ये बताने की कोशिश की है कि वे भी आ, उनका समाज भी हमारे ही आ, समाज की तरह एक इज़्ज़त भरी ज़िंदगी डिजर्व करता है और उनका समाज भी एक अलग तरह की संस्कृति को लेकर है और उनका समाज किसी तरह से बेगार या शोषित होने के लिए नहीं है। उनका समाज भी अप, एक अपना एक पूरा का पूरा एक पूरी संस्कृति को लेकर रखता है और उस संस्कृति को जीवंत रखने की आवश्यकता है। उस संस्कृति से परिचय करवाना, उस समाज की जो वाणी है, शोषित लोगों की जो वाणी है, उसको आ, आ, उस आ, उसको साहित्य में प्रकाश करने पर ही महाश्वेता देवी का सबसे बड़ा उद्देश्य रहा है। उन्होंने अपने हर रचना में, बाद के शुरुआत के उनकी रचना काफी अलग रही है, मगर बाद के उनकी रचनाओं में उन्होंने इस बात को काफी जोर देकर कहा है कि नहीं, उस जनजातीय समाज को, उनकी संस्कृति को, उनकी उनके विवाह या मांगलिक कार्यक्रम हुए, ये हुए, इनका इनका अलग अलग वर्णन उन्होंने अपने उपन्यासों में किया है। उससे उन, उस संस्कृति को उन्होंने पाठकों के समक्ष लाके खड़ा किया है और उन इसके साथ ही उनके दबे कुचले आवाज को उन्होंने उठाने का प्रयास किया है। उनके बाद भी कई लोगों ने किया है, मगर वे काफी एक तरह से फ्लैग बियरर की तरह मानी जाती है कि उन्होंने इस चीज को पहली बार इस तरह से उकेरा। आरण्यक में भी है, मगर इनकी तरह भावपूर्ण वर्णन नहीं है, जबकि वो काफी वस्तुवादी साहित्यकार मानी जाती रही हैं, मगर उन, उन्होंने काफी भावपूर्ण वर्णन भी किए हैं। और कोई कुछ पूछना चाहते हैं?
मैं कुछ पूछूं मैम?
पूछिए सर।
<laughs> मैं
अरे आप डर क्यों रहे हैं? पूछिए पूछिए, डरना तो मुझे चाहिए।
नहीं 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 नहीं, मैं बस ऐसी नॉर्मली एक पूछता हूँ, जैसे आ, हिं, हिंदी साहित्य में जब हम लोग बात करते हैं तो ये कहा जाता है कि उपन्यास साहित्य अगर हम लोग मूल रूप से देखें तो बांग्ला साहित्य से निकल के आती है, क्योंकि हिंदी साहित्य की जिसमें शुरुआत हुई उपन्यासों में तो वही चंद्रकांता वगैरह से शुरुआत हुई, या आगे चलकर आज के समय में ये कहा जाता है कॉपी पेस्ट एक तरह से जो जिस तरह से लिखा जाता है अंग्रेजी नॉवेल वगैरह उसका ही
पूछिए पूछिए। हम्म हम्म। हेलो।
बंगाली साहित्य की जब हम बात करते हैं जहाँ से हम जी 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 आवाज आ रही है ना मैम?
हाँ जी, सॉरी कट गया था। जी। हाँ जी, आवाज आ रही है, बताइए बताइए।
जी जी, ये कह रहा था कि जैसा अ, बांग्ला साहित्य की बात कर रहे हैं, या जैसा आपने कहा कि बंकिम चंद्र चट्टोपाध्याय से लेकर या रविंद्रनाथ से लेकर या शरद चंद्र की बात करें तो सबका अपना अपना स्थान रहा है। लेकिन अगर आप देखें बंगाली साहित्य को उठा के, बांग्ला साहित्य को उठा के, तो शरद चंद्र ने जिस अ, समाज के मतलब एक तरह से कहे जिस अंश को उठा करके अपने साहित्य में रखा है, उस प्रकार का सम्मान उन्हें नहीं मिलता। वही अगर आप हिंदी साहित्य में हम देखें, हिंदी साहित्य में शरद चंद्र जैसे कई हुए हैं जिन्होंने समाज के दबे कुचले वर्ग को उठा करके उनकी बात रखी है, तो उनके कंपेयर में बांग्ला साहित्य शरद चंद्र को वह समा वो क्या वो कहें एक सम्मान उस प्रकार का नहीं।
सम्मान नहीं मिला।
जी जी जी, इस पे ही बस मेरा सब प्रश्न था।
बांग्ला साहित्य में एक बात थी कि जो संभ्रांत या बाबू का कल्चर था ना, बंकिम बाबू या मतलब बाबू का जो कल्चर रहा है वो बहुत ज्यादा रहा है, मतलब बाबू का कल्चर बहुत ज्यादा रहा है वहां पे। मतलब कोई भी अगर आदर्शवादी या उस उस स्तर की जो उपन्यास लिखता है, शरद चंद्र क्या है कि जैसे वे चरित्रहीन उनकी रचना है, इसके अलावा देवदास है या फिर परिणीता है, इसमें क्या है कि वो एक ज्यादातर रोमांटिक तरह के उपन्यास माने जाते हैं, उसमें कुछ आदर्शों का कुछ ज्यादा चित्रण नहीं है। जैसे कि बंकिम चंद्र के उपन्यास में जितने भी नायक रहे हैं वे काफी आदर्शवादी नायक रहे हैं, तो उन्हें काफी इज्जत मिली है। शरद चंद्र को ज्यादातर इज्जत इसलिए नहीं मिली है क्योंकि निचले तबके पर बात करना उस समय के बाबू कल्चर या जिसे कहते हैं संभ्रांत वर्ग, बंगाल में वो काफी ज्यादा रहा है कि नहीं, अगर कोई संभ्रांत वर्गीय आदमी है तो वो निचले तबके की बात ज्यादा सुनना नहीं चाहता था उस समय। जमींदार, हाँ जमींदार जो ये है आपका कल्चर है वो बंगाल में बहुत ज्यादा रहा है। ये बात तो बिल्कुल सत्य है कि जमींदार कल्चर बंगाल में बहुत ज्यादा रहा है और निचले तबकों को उस उस तरह का सम्मान कभी मिला नहीं था। शरद चंद्र एक तरह से विद्रोही साहित्यकार के रूप में जाने जाते हैं। उन्होंने पूरी जिंदगी विद्रोह में ही बिताया है कि वो कुछ लिखते थे, जैसे देवदास, देवदास में आप आ, सभी ने देवदास तो पढ़ी है। देवदास का जो मुख्य नायक है, क्या आप उस चरित्र को आदर्श चरित्र कह सकते हैं? नहीं, वो किसी तरह से आदर्श चरित्र नहीं है। तो शरद चंद्र इस तरह की हिम्मत रखते हैं। और हाँ, शरद चंद्र को एक बहुत बड़ी बात कही जाती है कि वो अपने समय से बहुत आगे चलने वाले रचनाकार रहे हैं। तो जब वो रहे उस समय उन्हें वो इज्जत नहीं मिली, बाद में बहुत इज्जत मिली शरद चंद्र को। बाद में उन्होंने उपन्यास का महागुरु कहा है, ठीक है, मगर शरद चंद्र को उस समय इज्जत नहीं मिली क्योंकि वो अपने समय से बहुत आगे बढ़ के काम कर रहे थे। जैसे कि अभी के समय में ये बहुत ही कॉमन है कि अगर नायक है तो जरूरी नहीं है कि वो आदर्श या फिर आदर्शवादी राम जैसा चरित्र होगा, उसकी कोई आवश्यकता नहीं है। मगर उस समय एक समय था कि जब नायक को आदर्शवादी होना ज्यादा जरूरी था। यहाँ तक कि प्रेमचंद का भी है कि मगर नायक अगर भटकता भी है तो अंत में वो सही रास्ते में आ जाता है, आदर्शोन्मुखी अवतारवाद है। तो वही वो चीज Bangla में भी थी। शरद चंद्र की कहानियों में आपको इस आदर्श का पुट नहीं मिलेगा, वो एकदम जैसी है वैसी रखते हैं। और जैसे श्रीकांत है, श्रीकांत भी बहुत आदर्श चरित्र नहीं है उनका। या फिर देवदास तो मैंने कहा ही, देवदास क्या करता है, देवदास अपने अहम के लिए आ, क्या कहते हैं, नायिका को छोड़ देता है, बाद में उसको लेके वो पछताता रहता है, वो अलग बात है, मगर वो अपने अहम को छोड़ता नहीं है, वो अंत तक अपने अहम में बना रहता है। तो ये इस तरह के नायकों का तब चलन नहीं। तो शरद चंद्र हमेशा से ही, कभी भी देखिएगा सर, कोई भी रचनाकार होता है अगर वो अपने समय से बहुत आगे की लिखे और बहुत आगे की दृष्टि रखे, उसे उस समय में वो सम्मान नहीं मिलता, उसे वो यथोचित सम्मान नहीं मिलता। इसलिए बहुत सारे रचनाकार है सर जिनको मरणोपरांत बहुत सम्मान मिलता है, क्योंकि वह जब जिंदा थे, वो जब जीवित काल में वो उस वो दृष्टि नहीं रखते थे, वो उससे बहुत आगे की दृष्टि रखते थे, जो जिसका सम्मान उन्हें जीवित काल में नहीं मिला।
शायद प्रेमचंद को तो काफी सम्मान मिला है, निराला को भी बहुत कम कम सम्मान मिला है जीवित काल में, भुखमरी में ही उन्होंने आधी जिंदगी, नागार्जुन को बहुत कम सम्मान मिला है।
जी मैम। हाँ, नागार्जुन को उठा के देख ले। जी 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 जी।
हमारे एक साहब सर कहा करते थे इसमें कि जो अगर कोई लेखक दूर की मतलब भविष्य की दृष्टि नहीं रखता हो, आगे की दृष्टि नहीं रखता हो, तो वो प्रकृत अर्थ में लेखक ही नहीं है। कि वर्तमान काल की दृष्टि हर कोई रखते हैं, मगर आगे की दृष्टि कौन रखता है, क्या होने वाला है। तो शरद चंद्र मान मुख्यतः आगे की दृष्टि बहुत रखते थे, इसीलिए उनको बहुत उस तब के बंगाली भद्र समाज में शरद चंद्र को एक तरह से, इसीलिए इसी पर तो विष्णु नागर ने लिखा था आवारा मसीहा। वे मसीहा थे मगर आवारा थे।
जी जी।
तो आवारा आदमी की तब कोई कदर नहीं थी, उन्हें आवारा माना जाता था, उनकी लेखनी को आवारा माना जाता था कि ये तो मतलब सी ग्रेड राइटिंग उस उस समय मानी गई, जबकि बाद में उनके मरणोपरांत उन्हें उन्हें जैसे शरद चंद्र की महेश है, वो बंगाल के हर पाठ्य पुस्तक में पढ़ाई जाती है, तो उन मरणोपरांत उन्हें इमेंस मतलब निराला की तरह उन्हें बहुत सम्मान मिला है। इसीलिए अभी के चोटी के रचनाकारों में शरद चंद्र का नाम आता है, क्योंकि उनकी जो दृष्टि थी वो बहुत ही अपने समय से बहुत आगे थी। तो वो समय वो समय उनके लिए ठीक नहीं था, वो समय उनका नहीं था, वो समय से बहुत आगे की दृष्टि रखते थे, जिसका यथोचित सम्मान नहीं मिला। बंकिम बाबू या रविंद्रनाथ भी अगर कहें तो वो समय के साथ चलने वाले लोग थे।
हाँ नहीं, बंकिम चंद्र ए, अ, रविंद्रनाथ टै- टैगोर को भी हम लोग जब देखते हैं, रविंद्रनाथ ठाकुर को, शुरुआत की उनकी रचनाएं इतनी ज्यादा मतलब प्रसिद्ध नहीं हुई।
रविंद्रनाथ भी काफी सम्मान। जी जी
जब उन्होंने सबसे पहले चोखेर बाली जो लिखा, वहां से अगर कहे तो उनका जो अ, उपन्यास का या साहित्य ग्राफ वहां से शुरू होता है बढ़ना।
जी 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 जी। पहले शुरुआत में उन शुरुआत में वो पहली बात तो जब आप किसी से प्रभावित रहते हैं, जैसे रविंद्रनाथ भी पाश्चात्य काव्य से बहुत ज्यादा प्रभावित थे, तो उस चीज को वो पुट पुट करते थे धीरे धीरे। फिर वहां चोखेर बाली से उनका, उन्होंने उपन्यास उपन्यास लिखे भी ज्यादा नहीं है उनकी, ज्यादातर वो गीति, क्योंकि वो रंगमंच से जुड़े हुए थे और नाटक नाटिकाएं करते थे ज्यादातर, तो और उनका पूरा परिवार रंगमंच से जुड़ा हुआ था, तो उनकी ज्यादातर गीति नाट्य ही है, जैसे आपकी चित्रांगदा हुई या अलग बहुत सारी ऐसी है कि चित्रांगदा है और भी बहुत सारी है। तो रविंद्रनाथ की ज्यादातर वही है, उपन्यास उन्होंने गिनती के ही लिखे हैं वो तभी, और उपन्यास तभी लिखे हैं जब वो एक साहित्यकार के रूप में प्रतिष्ठित हो गए थे। आपके जो पुराने रविंद्रनाथ की प्रारंभिक जो रचनाएं हैं वो मूलतः कविताएं हैं, कविताएं भी नहीं, वो गीति नाट्य है। बाद में जब वो साहित्यकार के रूप में प्रतिष्ठित हो गए तब उन्होंने उपन्यास की ओर अपना ध्यान के, केंद्रित किया कि नहीं, क्योंकि प्रतिष्ठा के साथ आपकी अपेक्षाएं भी आती है ना कि साहित्यकार जो है तो वो सब है, तो ये क्या कहते हैं, तो तब उन्होंने उपन्यास की तरफ अपना ध्यान आकर्षित किया, वरना ज्यादातर उनकी बहुत सारी गीति नाट्य है और मतलब गाने, उपन्यास, ये सॉरी कविताएं उनकी ज्यादा है, उन्होंने ज्यादातर काम उसी पे किया है। हाँ, छोट छोटो गल्पों, क्या कहते हैं उसको, छोटी कहानियां उन्होंने काफी लिखी है जो उनके गल्प गुच्छ नामक संकलन में मिलती है। वो समय समय पर छोटी कहानियां लिखते रहे हैं, और छोटी कहानियां भी कोई एक नहीं है, मतलब एक वेरिड विधाओं पर लिखी गई है। उन्होंने उन्होंने भूत की कहानी लिखी है, उन्होंने लड़की के ऊपर लिखी है, मतलब अलग अलग कहानियां लिखी है और हर विधाओं पर काम किया है। आ, मगर हाँ, आ, उपन्यास की और उन्होंने अपने रचना के प्रौढ़ काल में ही उसमें पदार्पण किया था। उनका मेन जो काम था वो कभी भी उपन्यास नहीं रहा। मगर फिर भी अब क्योंकि अब वो साहित्य के एक प्रौढ़ काल तक प्रवेश कर चुके थे, तो उस समय वो जो भी काम करते वो काफी फेमस होना ही था। तो एक बहुत बड़ा कारण वो भी रहा है। और उनकी उनकी शैली में तब एक अलग तरह की परिपक्वता आ चुकी थी, जो उनके शुरुआती गीति नाट्य या कहा कविताओं में नहीं मिलती है। वो परिपक्वता आनी लाजमी है, क्योंकि उन्होंने बहुत ज्यादा तब तक काम कर लिया था, इसीलिए।
जी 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 मैम, विद्यार्थियों ने कुछ प्रश्न किया है, मैं एक प्रश्न उठाता हूँ।
अच्छा अच्छा अच्छा।
एक विद्यार्थी पूछता है कि Bangla साहित्य और Hindi साहित्य में क्या फर्क है?
Bangla साहित्य और Hindi Bangla साहित्य और Hindi साहित्य में फर्क, आ, फर्क Bangla साहित्य और Hindi साहित्य में साहित्य अपना एक ये लेके चलता है सर, साहित्य अपनी एक शैली लेके, संस्कृति एक धारावाहिता लेके चलती है। फर्क करके कुछ वैसा रहता नहीं है, मतलब कोई भी प्रवृत्ति या जो मतलब क्या कहते हैं उसको, वाद है, कोई भी वाद है वो साहि, साहित्य में अलग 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 समय पर आता है। कभी इस साहित्य में आता है, जैसे मान लीजिए मैं दलित साहित्य की बात करती हूँ। दलित साहित्य सबसे पहले, मतलब अब दलित साहित्य आया, अब उसको लेके हम फर्क नहीं कर सकते हैं। दलित साहित्य Hindi साहित्य में नहीं आया सबसे पहले, सबसे पहले वो मराठी साहित्य में आया, तो मराठी साहित्य हुआ, तो मराठी साहित्य में आया, बाद में वो धीरे धीरे Hindi में आया। और जो भी ये सब साहित्य है सर, भारतीय साहित्य स्पेशली, वो एक दूसरे से संबंध रखती है। क्यों? क्योंकि जो साहित्यकार है वो नियमित रूप से दूसरे साहित्यकारों के चर से आ, मतलब संवाद करते हैं, उनके कनेक्शन में आते हैं, चर्चाएं करते हैं, पढ़ते लिखते हैं, और उनकी जो विचारधाराओं से वे प्रभावित प्रभावित होते हैं। कुछ वाद है जो आपकी समाज पर निर्भर करती है, जैसे साहित्य को समाज का दर्पण कहा जाता है, तो कुछ वादे हैं जो समाज पर निर्भर करती हैं, जो समाज में उस समय जो चल रहा है उसके ऊपर लिखी जाती है। तो तो वो हर साहित्य में लगभग समान रूप से चलती है। मगर ज्यादातर आ, क्या होता है कि किसी एक साहित्य का, का रचनाकार दूसरे किसी साहित्य के रचनाकार से प्रभावित होता है, जैसे पाश्चात्य साहित्य से भारतीय साहित्य प्रभावित हुआ, यहाँ तक कि भारतीय रचनाकारों से पाश्चात्य साहित्यकार भी प्रभावित हुए कभी कभी। तो ऐसे इसी तरह से चलता है। फर्क बोल के तो आ, किसी साहित्य में ये मैं कहूंगी कि Bangla साहित्य Hindi साहित्य से, Bangla साहित्य में जो पुनर्जागरण है, जो रेनेसा है, वो Hindi साहित्य से काफी पहले आ चुका था। यानी कि Hindi साहित्य में जो हिंदी साहित्य का स्वर्ण युग जो छा, छायावादी काल या उससे ये सब जो माना जाता है वो का, आपका कब आता है? 1936 के बाद। आ, मगर Bangla साहित्य में वो काल आपके रविंद्रनाथ के प्रवेश से शुरू हो गया था और 1941 में जब रविंद्रनाथ का देहांत हुआ वह वह वाद खत्म भी हो चुका, मतलब रविंद्रनाथ उस पर अपना बहुत सारा काम कर ही चुके थे और जो बाद में जो जितने भी हिंदी में कवि और लेखक रहे हैं वो उनसे प्रभावित हुए हैं। उसी तरह से जो एक दूसरे से प्रभावित होते हैं तो हिंदी साहित्य Bangla साहित्य में कोई वाद ज्यादातर पहले ही आता है और बाद में हिंदी साहित्य में उसे अपना लिया जाता है। मगर कभी कभार बहुत सारी ऐसे चीजें हैं जैसे हिंदी साहित्य में फ्रॉइड की मनोवैज्ञानिकता को अज्ञेय ने और ये धूमिल ने उसको अपनाया, तो वो चीज आपकी Bangla साहित्य में बहुत बाद में आई। तो ये इस तरह से आगे पीछे चलता है, मगर कोई फर्क बोल के वैसा कुछ नहीं है Bangla साहित्य में उपन्यासों। और हाँ, एक एक चीज, एक फर्क है, हिंदी साहित्य से ज्यादा Bangla साहित्य में रीडरशिप है, यानी कि हिंदी साहित्य के साहित्यकार आय की दृष्टि से बहुत ज्यादा कभी भी क्या कहते हैं उसको, समृद्ध नहीं रहे। आजकल है, आजकल तो काफी लोग साहित्य पढ़ते हैं, एक समय नहीं रहे। Bangla साहित्य शुरू से ही बहुत प्रचलित रहा है। बंगाल में घरों घरों में आपको किताबें मिलती हैं और लोग पढ़ते हैं, इसीलिए जो रीडरशिप है, जो पढ़ने पाठक पाठक वर्ग है Bangla साहित्य का बहुत ज्यादा रहा है, इसलिए लोगों को लिखने की प्रवृत्ति Bangla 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 साहित्य में बहुत रही है। आपको आ, मतलब अगर आप इन सबको छोड़ दे, सत्यजीत राय, सत्यजीत राय मूलतः निर्देशक थे, मगर उन्होंने Bangla साहित्य में मतलब ट्रिमेंडस काम किया है, बहुत काम किया उन्होंने Bangla साहित्य में, और उनके आय का एक बहुत बड़ा हिस्सा Bangla मतलब साहित्य लेखन से आता था। तो उन्होंने काफी काम किया है, उन्होंने डिटेक्टिव नॉवेल्स लिखी है, शरद इंदु बंदोपाध्याय करके थे, तो ये सब डिटेक्टिव नॉवेल हिंदी में ज्यादा लिखे नहीं गए डिटेक्टिव नॉवेल्स। क्यों? क्योंकि यहाँ की रीडरशिप उस लेवल की नहीं रही। यहाँ चंद्रकांता से रीडरशिप बढ़ी, मगर उसके बाद एक सिलेक्टिव रीडरशिप हमेशा रही है सर, एक सिलेक्टिव रीडरशिप रही है, यानी कि कुछ ही एक एक पाठक वर्ग का बहुत बड़ा एक स्तर यहाँ पे रहा नहीं है। Bangla साहित्य में घर घर में एक रीडरशिप रही है, मतलब Bangla साहित्य एक काफी एक बहुत बड़ा पाठक वर्ग लेके चलता है, इसलिए वहां पे आ, ये जासूसी उपन्यास लिखने के या जिस तरह के उपन्यास लिखने के बहुत, और ऐसा नहीं है मतलब हिंदी साहित्य में भी कई, कई ऐसे उपन्यास लिखे गए, रोमांचकर उपन्यास या मतलब बी ग्रेड उपन्यास लिखे गए। Bangla में ऐसा नहीं है, अगर वो शिशु साहित्य लिखा गया या जासूसी उपन्यास, वो एकदम ए ग्रेड और स्तरीय उपन्यासों में माना गया, उन्हें साहित्य इतिहास में दर्जा दिया गया। तो इस लेवल के उपन्यास या फिर मिस्टिक उपन्यास जो क्या कहते हैं उसको, आ, <coughs> रहस्यवादी उपन्यास है जिसमें भूत प्रेत या पारलौकिक चीजों की चर्चा की गई, वो सब उपन्यास लिखे गए। या तो Bangla, Bangla और Hindi साहित्य में सबसे बड़ा फर्क है कि आपका पाठक वर्ग, पाठक वर्ग का बहुत बड़ा फर्क है। Hindi साहित्य में पाठक वर्ग काफी, अभी तो काफी बढ़ गया है, वरना एक समय काफी सीमित रहा है। Bangla साहित्य में पाठक वर्ग काफी बड़ा मिला है और वहां के उपन्यासकारों और लेखकों को इस बात का ध्यान रखना पड़ा है कि पाठक वर्ग की डिमांड क्या है। <coughs> Hindi साहित्य इससे थोड़ा अछूता रहा है।
जी मैम धन्यवाद। एक अंतिम प्रश्न उठाऊं क्योंकि समय भी हो गया, विद्यार्थी पूछते हैं।
अरे हाँ, समय भी हो गया। <laughs> सॉरी।
जी जी, कि जंगल के दावे,
जंगल के दावेदार, हाँ, आ, पात्रों का चरित्र चित्रण, अरे इस पर चर्चा नहीं हुई ना।
नहीं नहीं, वो ये पूछ रहे हैं कि जंगल के दावेदार में बिरसा के अलावा और कौन कौन से पात्र।
जी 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 जी, पात्रों का चरित्र चित्रण ना, <coughs> उस बारे में बात नहीं हो पाई।
जी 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 जी
कंटिन्यूअसली बोल रही हूँ, मेरे इतना बोलती नहीं हूँ। एक मिनट मुझे थोड़ा समय दीजिएगा,
जी बिल्कुल।
जिस बारे में बात नहीं हो पाई। बहुत अच्छा, धन्यवाद असित कुमार पानीग्राही जी, आपने बहुत, मतलब मेरा ये छूट गया था थोड़ा क्योंकि मैं एक फ्लो में बोल रही थी। आ, जंगल के दावेदार में दो तीन बिरसा मुंडा प्रधान पात्र है और बिरसा मुंडा के अलावा दो तीन पात्र और हैं जिसके बारे में, एक अन्य पात्र में एक है धानी मुंडा। धानी मुंडा जब आ, मतलब बिरसा मुंडा के साथ ही काम करता, मतलब बिरसा मुंडा के जो विद्रोह है उसका साक्षी रहा है और धानी मुंडा का एक पात्र है। अच्छा, इसमें मैंने इस इनकी बात नहीं की ना, परमी की बात नहीं की, बिरसा मुंडा के साथ जिसकी अरांदी तय हुई थी, अरांदी माने की शादी, तो परमी, परमी बोल करके एक पात्र है, धानी मुंडा एक पात्र है। और धानी मुंडा, मुंडा की बहुत सारी चीजें हैं जिसमें धानी मुंडा बेगारी करते थे एक समय, तो उसमें उन्होंने अलग-अलग वहां पे गाने गाते थे जिसमें उन्होंने अपनी हताशा और शोषण को व्यक्त किया है। तो धानी जैसे उसमें एक ये है कि एक गाने की सार कथा है कि बेगारी करते करते मेरे कंधे से खून बहने लगा है, जमींदार का सिपाही रात दिन मुझे डांटता रहता है, मैं दिन रात रोता रहता हूँ, बेगार करते करते मेरा ये हाल हो गया, घर नहीं है मुझे सुख कौन देगा, आंसुओं की तरह मेरा नून, मेरा खून नमकीन हो गया है। तो धानी मुंडा, धानी मुंडा तो बाद में जब बिरसा मुंडा का देहांत हो जाता है तो वृद्ध धानी मुंडा उससे हतोत्साहित नहीं होता है, वो सभी को कहता है कि नहीं, बिरसा भगवान था और भगवान दोबारा, मतलब भगवान अगर गए हैं तो उस, उनके विद्रोह को हमें जगा के रखना है, और धानी मुंडा ही मतलब विद्रोह को, विद्रोह की अलग को जगाए रखता है। एक वो है। दूसरा, दूसरा है, दूसरा एक चरित्र है वो है शाली। शाली करके एक चरित्र, इनका बहुत शुरू से ही मतलब इनका चरित्र दिखाया गया था। उनका चरित्र वहां पे सबसे पहले आता है कि जब बिरसा मुंडा का देहांत हो गया और उनका, उनकी जो शव है, उनका शव जब जलाया गया था तब शाली को वहां से लेकर आ, मतलब लेकर शाली को बुलाया गया और शाली को आ, मतलब क्या कहते हैं शाली को वहां पे बुलाया गया। उसने क्या किया, बिरसा मुंडा की जो राख है उसको अपने अंदर उसने अपने साथ आत्मसात कर लिया, उसको इकट्ठा किया राख को, और उसने फिर कृतज्ञता ज्ञापन करके उसको आंचल में बांधा और कहा कि तुमने मुझे बहुत कुछ दिया शिवन, मैं इसे जंगल में उड़ा दूंगी। बिरसा ने कहा था कि जंगल में राख उड़ा देने से जंगल को पता चलेगा कि बिरसा उसे भूला नहीं है। राख धरती पर गिरेगी, धरती पर पेड़ उगेंगे, वही पेड़ बड़े होंगे। तो ये दूसरा, तीसरा एक बहुत महत्वपूर्ण चरित्र है यहाँ पे महाश्वेता देवी ने एक बहुत बड़ी बात रखी है, अमूल्य नाम का एक चरित्र है। अमूल्य जो है वो बिरसा एक बंगाली लड़का है। इस तरह से वो बिरसा मतलब आदिवासी जनजाति को बंगाली जनजा बंगाली जाति के साथ, बंगाली इसके साथ, समाज के साथ जोड़ती है अमूल्य के माध्यम से। वो मुंडा के साथ ही बड़ा हुआ है, मुंडा के साथ पढ़ा लिखा है, मगर वह बंगाली तथाकथित बंगाली संभ्रांत परिवार जैसा सोच नहीं रखता है। वह एक अनाथ बच्चा है जो ऑर्फनेज से पैदा हुआ है, ऑर्फनेज में बड़ा हुआ है, और वह बंगाली समाज की ओर नहीं रखता। और उसमें उन्होंने एक महत्वपूर्ण चीज को हाईलाइट किया है सर, कि जो बंगाली नहीं, बंगाली समाज अगर उच्च वर्गीय समाज अगर जनजातियों की उपेक्षा करता था, तो जनजाति भी बंगाली समाज या दिकू लोग, दिकू लोग के लिए पूर्वाग्रह से ग्रसित थे। उन्हें लगता था कि हर दिकू उनके साथ शोषण या उपे, उन, उन्हें उपेक्षित ही करेगा, और वे अमूल्य को भी उस नजरिए से देखने लगे थे। तो इस तरह से उन्होंने एक, एक मतलब महाश्वेता देवी ने एक नए आयाम को उधर खोला है कि नहीं, जो उपेक्षा और तिरस्कार है वो एक तरफा नहीं है, जो आदिवासी समाज है वो भी सहते सहते एक पूर्वाग्रह से ग्रसित हो जाता है, और बिरसा को भी वे मना करते हैं कि अमूल्य से मिलना जुलना बंद कर दो, मगर वह बिरसा, बिरसा उससे, बिरसा में अपने मन में यह पूर्वाग्रह, पूर्वाग्रह नहीं रखता है। तो आ, कट गया क्या? नहीं, ठीक है। बिरसा अपने मन में पूर्वाग्रह नहीं रखता है और वो कहता है कि नहीं, वो मेरा दोस्त है और वो जरूर हमारे लिए कुछ करेगा। तो बिरसा एक वास्तविक रूप से एक जननायक के रूप में, कि जन, एक सच्चा जननायक क्या है, जो पूर्वाग्रह नहीं रखता अपने मन में, किसी भी व्यक्ति को उसकी जाति या उसके समाज की दृष्टि से नहीं देखता, उस व्यक्ति के अंदर झांकने की कोशिश करता है। बिरसा में वह क्वालिटी बताया जाता है। तो भविष्य में अमूल्य डॉक्टर बनता है और उस तरह से फिर वो अपना बिरसा, बिरसा की भी गुप्त रूप से मदद करता है। ये तीन चार मुख्य पात्र हैं जो बिरसा, ये आपके अरण्य अधिकार में आपका अरण्य अधिकार में इनका मेंशन किया गया है। तो इस तरह से और कोई सवाल है?
फिलहाल तो मैम कोई सवाल मुझे नहीं दिख रहा है, चूंकि नहीं, चूंकि समय भी हो गया है, तो अगर
चलिए कोई बात नहीं। चलिए मुझे, मैं आशा करती हूँ कि <laughs> मैं कुछ आपको कोई नई बात बता पाई हूँ जो आपने कभी ना सुना हो, और शायद आपके किसी काम आ, आ, आ सकता है कि नहीं। हालांकि आप मुझे बाद में भी संपर्क कर सकते हैं, अभिषेक जी के माध्यम से आप मुझे संपर्क कर सकते हैं। मैं जहां तक हो सकेगा मैं कोशिश करूंगी कि आपका कोई भी आपका कोई भी प्रश्न हो उसका उत्तर मैं ढूंढ के निकाल सकूं और आपकी कुछ ना कुछ मदद कर सकूं। यकीन मानिए मुझे इसमें काफी खुशी होगी।
जी मैम, आ, धन्यवाद आपका, बहुत बहुत आभार कि आपने अपना समय दिया, और निश्चित ही नहीं इस नहीं अगले सप्ताह को फिर हम आपसे मिलने वाले हैं और आदिवासी इसी टॉपिक पर आदिवासी समाज या अस्मिता विमर्श को लेकर के आगे चर्चा करेंगे। आ, आपका बहुत बहुत धन्यवाद अपना समय देने के लिए, विद्यार्थियों का बहुत बहुत धन्यवाद।
बहुत बहुत धन्यवाद सर।
जी मैम, और हमारी
विद्यार्थियों को तपस्विनी मैडम और लक्ष्मी प्रिया जी, बहुत बहुत धन्यवाद आपका।
जी मैम, और सबसे ज्यादा धन्यवाद हमारी टेक्निकल टीम को जो हमेशा मेरे साथ निरंतर सुबह से लेकर के और कक्षा के अंत तक बनी रहती है।
जी बिल्कुल। जी बिल्कुल बिल्कुल।
तो रुद्र प्रताप सर और देवाशीष बारिक सर, आप दोनों का ही बहुत बहुत धन्यवाद।
जी।
और पुनः हम लोग एक बार फिर से मिलेंगे मैडम, इसी आशा के साथ आपको धन्यवाद। और आज की कक्षा यहीं पे समाप्त करता हूँ। आप चाहें तो इस कॉल को मैम अपनी ओर से खत्म कर सकती हैं वो।
नहीं नहीं ठीक है सर, कोई दिक्कत नहीं। बहुत बहुत धन्यवाद सर। कोई भी सम, आगे भी कोई समस्या हो तो आप अभिषेक जी के माध्यम से मुझसे बात कर सकते हैं। धन्यवाद सर.
धन्यवाद ma'am. Rudra sir, Devashish sir, thank you sir.
Thank you sir, thank you.
Thank you ma'am.
Thank you sir, thank you so much sir. अब मेरे को कोई ऑफ कैसे करते हो बता। <laughs>
मैम जो मिडिल बटन है, जो स्पीकर और कैमरा के बीच में जो बटन है वो उसको।
हाँ हाँ मिल गया। Okay sir, thank you sir, बहुत हेल्प हुई आपसे। Thank you so much sir.
ठीक है, ठीक है मैम।